नमस्कार प्यारे दर्शकों, केम छो, सत श्री अकाल, आदाब। आज के नंबर थ्री के लिए जो कौन पहुंचेगा उनके लिए ये मैच चालू हो चुका है। जो भी जीतेगा वो नंबर थ्री के लिए मैच चल रहा है। सैम्प आर्मी ने टॉस जीतने के बाद पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया है और उनके और Team Abu Dhabi ने अपना फील्डिंग क्षेत्र सजा दिया है और सलामती बल्लेबाज अली और गौस आ चुके हैं। ये राइटी और लेफ्टी का कॉम्बिनेशन पहला ओवर जारी है। पाइने जो है बॉलर है Abu Dhabi के, पहला ओवर कर रहे हैं। एक रन बन चुका है सैम्प आर्मी का और टॉस जीतने के बाद जब पहले बल्लेबाजी का निर्णय किया है तो कहाँ तक साफी साबित होता है कि कहाँ तक फायदेमंद होता है थोड़ी देर के बाद पता चल जाएगा। लेकिन फिलहाल टॉस जीतने के बाद पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय किया है। पाइने लेफ्ट आर्म बॉलर है, ओवर the wicket bowling करेंगे गो इसको। फिलहाल पिच की इफेक्ट देखने में लगे, पहला ओवर है तो नेचुरल बनता है, लेकिन अली ने पहली गेंद के ऊपर एक कवर में शानदार शॉट लगाया था ओवर पिच गेंद को और शुरुआत करवा दी थी अपने टीम के लिए। वो खुद एक रन के ऊपर खेल रहे थे और सैम्प आर्मी का स्कोर है एक रन विदाउट के लॉस, तीन गेंदें हो चुकी है और पहली गेंद के ऊपर उन्होंने सिंगल रन लिया था। इसके बाद इतनी दो अच्छी गेंदें की कि दो डॉट डिलीवरी थी, ऐसा नहीं था कि लेकिन वो ये पिच समझने में लगे आज कैसे भी करके तीसरे रंग तीसरे क्रम में तो रहना ही है, वो जानते हैं दोनों टीम वाले। तो ये देखिए जब गेंद बहुत अच्छी थी, लेग स्टंप के ऊपर थी, वहाँ से बैट्समैन यूँ समझ के खेलते थे कि गेंद ऑफ स्टंप से बाहर जाएगी, लेकिन अंदर की तरफ आई थी तो अपनी पोजीशन तुरंत नहीं बदल सके थे, लेकिन बल्ले पे तो आ गई, तो एक रन के साथ वो निकल चुके हैं। टीम आप सैम्प आर्मी का स्कोर पहुंचा दो रन के ऊपर। फिलहाल ये गेंद का बहुत सिलसिला अभी चल चला है। जो लेफ्ट आर्म बॉलर बॉलिंग करते हैं ज़्यादातर पिचिंग करने के बाद जब लेग स्टंप की ओर ले आते हैं तो राइटी बैट्समैन को बड़ी परेशानी होती है। ये गेंद काफ़ी अच्छी थी, लेग स्टंप के बाहर पिचिंग किया था, वहाँ से कट होके बाहर की तरफ जा रही थी। अली लेफ्ट आर्म
જેમટ વન છે ચાલશે ટુ નથી તો ચાલશે એ નહીં તો નહીં લાવવાની.
दो रन बन चुके हैं, पहला ओवर है, काफ़ी अच्छा,
જોરી ટુ ના.
पांच गेंद में दो रन आ चुके हैं। और देखिए ऑफ स्टंप से फिर से काफ़ी अच्छी गेंद थी, ऐसा लगा, और वहाँ कीपर भी नहीं कलेक्ट कर पाए और कीपर और गली के बीच में जो लंबा गैप है वहां से गेंद निकल गई थी चार रन के लिए।
तो अली के बल्ले से लगी थी, यानी कि कैच था। कीपर ने बहुत कोशिश की थी, उसके ऊपर स्ट्रेच हुए थे, अपना हाथ भी वहां तक ले गए थे, लेकिन आखिर ज़्यादा स्विंग होने की वजह से वो गेंद तक नहीं पहुंच पाए और आउटफील्ड काफ़ी तेज है, वहां से गेंद निकल गई थी चार रन के लिए। देखो ये बॉलर का एडवांटेज जरूर था, लेकिन उन्होंने अगर स्लिप फील्डर को वहां सजाया होता तो ये चांस बन चुका था, लेकिन दोनों के बीच में जो गैप था, बाउंस भी था और स्विंग भी था, तो वो नहीं कलेक्ट कर पाए और चार रन में प्राप्त हो गए। चांस और चार रन, अच्छी बात है, इसको नसीब कहता है। अब Hatzoglou को स्पिनर्स के लिए बुलाया गया। टीम आदू, Team Abu Dhabi बहुत सारे चेंज करते हैं। देखिए स्पिन और पेस दोनों अटैक वन एंड से लगाया है, दोनों पे जिसका भी ग्रिप आ जाएगा उनको वो कंटिन्यूस करते जाएंगे। कैप्टनसी उनकी काफ़ी अच्छी है। Hatzoglou का लेग स्पिनर है और देखिए जब गेंद को शॉट कर दिया था ऑफ स्टंप के बाहर और कवर के ऊपर से खेल दिया था, कोई फील्डर नहीं था, सीमा रेखा के बाहर, शानदार चार रन। गेंद को शॉर्ट करवाया था, इनफ समय था उनके पास, फ्लैट गेंद थी, थोड़ी शॉर्ट थी, तो बैट्समैन को मौका मिल गया कि अपने कंधे खोलने का वेट किया था और प्लेयर के ऊपर से शानदार एक्स्ट्रा कवर ड्राइव खेल दिया था। ऑफ स्टंप में सभी खिलाड़ी सर्कल के अंदर है, पावर प्ले चल रहा है, तो इनका एडवांटेज में स्कोर पहुंचा दस रन के ऊपर। फिर से गेंद को गुगली गेंद किया था, लेग स्टंप के ऊपर किया था और कट हो गई थोड़ी और लेग स्टंप की ओर आ रही थी, तो बैट्समैन ने बैट और पैड साथ में रखा था, हल्के हाथों से धकेल दिया था सीधा फील्डर के पास ऑन क्षेत्र में, लेकिन कोई रन नहीं। फिलहाल स्कोर रुका हुआ दस रन। गौस बैटिंग कर रहे हैं, देखिए फिर से वो बॉलर को थोड़ा टेंशन में लाने की कोशिश की थी, अंदर की तरफ आई, लेग स्टंप के ऊपर थी, उन्होंने अपना स्विंग कंप्लीट कर दिया, गेंद चली गई थी वहां पे मिड विकेट क्षेत्र में फील्डर के पास और एक रन से संतुष्ट मानना पड़ेगा। स्पिन इफेक्ट यहाँ पे बहुत हो रहा है और Team Abu Dhabi का स्ट्रेंथ अपने बॉलर है Naveen-ul-Haq स्पी और सभी बॉलर उनके बहुत काफ़ी अच्छे, लेकिन पिच का सबसे ज़्यादा एडवांटेज जो लेते हैं वो Team Abu Dhabi के बॉलर्स लेते हैं। लेकिन जो अगर बैटिंग की बात की जाए तो उनकी बैटिंग में थोड़ा-थोड़ा कहीं कमजोरी दिखाई देती है। मिडल ऑर्डर थोड़ा सा पावरफुल है, लेकिन शुरुआत थोड़ी कम मिलती है। ग्यारह रन के ऊपर स्कोर पहुंचा गया, दूसरा ओवर जारी है। गेंद अपने कदमों का इस्तेमाल किया था अली ने, गेंद के नीचे पहुंच गए, उसको लॉफ्ट कर दिया और गेंद जाएगी लॉन्ग ऑफ के ऊपर से, सीमा रेखा के ऊपर से, शानदार छक्का। जैसे ही गेंद को देखा कि स्पिन खेलने का तरीका यही होता है कि अगर आप स्पिन की पिच, स्पिनर्स की पिच है विद the spin अगर आपने खेल लिया तो स्पिन इफेक्ट खत्म हो जाता है। अली ने कल इतना अच्छा बैटिंग किया था, आज उनके पास यूं समझो कि वो कल से ही अभी वो रो, रोटेशन में है, मोमेंटम उनकी सही है, कदमों का इस्तेमाल किया था, गेंद के नीचे आ गए थे और लॉन्ग ऑफ के ऊपर से शानदार छक्का जड़ दिया।
कम से कम स्कोर बनाने के लिए एक ओवर में एक गेंद को ढूंढना जरूरी हो जाता है और जब अच्छी गोलंदाजी होती है तो पिच तक पहुंचना बड़ी अक्लमंदी का काम हो-, होता है, जो यहाँ पे कर रहा है बैट्समैन अली। अली पहुंचे 11 रन के ऊपर, सैम्प आर्मी का स्कोर पहुंचा 17 रन के ऊपर। दूसरे ओवर की पांचवी गेंद लेके है हैट्सोग्लू बॉलिंग करे, ओवर the wicket की थी और ऑफ स्टंप से ज्यादा बाहर की थी, बैट्समैन ने उठा दिया, देखना लॉन्ग ऑफ से, और ये सा 6 रन हो सकते हैं, एम्पायर कंफर्म कर रहे हैं, लेकिन सीमा रेखा के बाहर चली गई है गेंद। पिच के लिए कंफर्म कर रहे हैं शायद पिच 4 रन के, के लिए थी या 6 रन के लिए, लेकिन शॉट काफी अच्छा था, पावर प्ले था, मिड ऑफ के फील्डर सर्कल के अंदर से ऊपर से उठा दिया। अब सिर्फ यही देखना है कि शायद गेंद अंदर की तरफ भी टपका खाया था, ऐसा यहाँ पे मालूम पड़ रहा है, लेकिन फिलहाल एम्पायर क्लोज मामला है तो जरा चेक करना चाहेंगे। 2-3 बार चेक कर रहे हैं और फिर पता चला कि 6 रन नहीं थे, 4 रन थे, लेकिन फिलहाल अली ने काफ़ी शानदार शॉट लगाया था। पहले से पता चल गया था, लेकिन बॉलर ने बाहर की तरफ ऑफ स्टंप में रखी थी, फिर भी अली ने उनको लपेट लिया था। जब ये गेंद आगे निकल आए थे, बैट्समैन कदमों का इस्तेमाल किया था, हैट्सोग्लू को पता चल गया था, तो तुरंत उन्होंने गेंद को अपने उनके पैरों के अंदर करती थी, लेग स्टंप के ऊपर की थी और वहां से थोड़ी बाहर की तरफ निकाली तो अली के पैर में गेंद आई थी। सही तरीके से बल्ले पे नहीं आई, लेकिन फिलहाल 1 रन से नहीं रोक पाए। इस, ये ओवर थोड़ा महंगा जरूर साबित होता जा रहा है, 2 चौके और 1 छक्का लग चुका है, तो बड़े, बड़ा शॉट अगर आता है तो पावर प्ले का एडवांटेज मिलता है और ज़्यादातर रन बनाने के लिए पावर प्ले बहुत उपयोगी होता है। आपका कैलकुलेशन सही होता है, रिस्क सही होता है और गेंद के पिच तक पहुंच जाते हैं तो आपको मिड ऑफ मिड ऑन अंदर है तो ये एडवांटेज बनता है। लेकिन अगर बॉल रिलीज करने के पहले अगर उन्होंने अपना चार्ज कर दिया तो चतुराई से स्पिनर बड़े चतुर, चतुर होते हैं, तुरंत लाइन लेंथ को चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे 22 रन के ऊपर सैम्प आर्मी का स्कोर पहुंच चुका है। अली काफ़ी तेज बल्लेबाजी कर रहा है और ये ती-, दूसरा पावर प्ले भी बैट्समैन ने ले लिया है, अपना पहला और टीम के लिए तीसरा ओवर लेके आया टाई। बैट्समैन तीसरा पावर प्ले कब लेना ये बैट्समैन की अक्लमंदी पे रहता है और यहाँ पे उन्होंने सही निर्णय साबित कर दिया कि उनके बल्ले पे गेंद आ रही है तो वो लंबा शॉट की ओर चले जाते हैं। Tye over the wicket bowling कर रही है, देखिए ऑफ स्टंप के ऊपर गेंद कर दिया था, सीधा उठा दिया और देखना है elevation and distance both are the correct, सीमा रेखा के ऊपर से शानदार छक्का। अली is on fire, अब तक 3 छक्के लगा चुके हैं। गेंद टाई अपनी लाइन लेंथ पाते उसके पहले बैट्समैन ने अपने टाइम पकड़ लिए है और वही टाइम पे चल रहे हैं। गेंद की पिच जो है उनके नज़दीक से वो अपना बल्ला घुमाते हैं ताकि उनको सही elevation and distance both both मिलता है। आप तारीफ करनी पड़ेगी, अली कल से फॉर्म में है, कल भी उन्होंने बड़ा स्कोर बनाया था। ऑफ स्टंप के बाहर जाती गेंद को उठा दिया है, प्लेयर के ऊपर से चली गई, वहां एक्स्ट्रा कवर के फील्डर उनके पीछे भाग रहे हैं, सीमा रेखा के करीब करीब गेंद को फील्ड कर दिया। उसके पहले अली के पास समय था अपने दो रन प्राप्त करने का। अली खुद पहुंचे तेईस रन के ऊपर और सैम आर्मी का स्कोर पहुंचा तीस रन के ऊपर। टाई विकेट टेकर बॉलर जरूर है, लेकिन आज तो अली जिस तरह से चार्ज हो जाते हैं, अपने कदमों का इस्तेमाल करते हैं और कॉन्फिडेंस उसके बाद कल जब उन्होंने बड़ी बारी खेल ली थी तो उन पर कॉन्फिडेंस भी जरूर है। टाई इस ओवर की अगली गेम लेके आए, ओवर the wicket option से ज्यादा बाहर की तरफ की दी, हालांकि बैट्समैन ने गेंद के पीछे से गेंद को उठा दिया, खतरे वाली बात थी और ये आउट। ज्यादा वाइड रेंज जहां ऑफ स्टंप के ऊपर वाइड लाइन होती है वहां पे पिचिंग करवाया था। अली वहां तक पहुंचने में थोड़े असफल जरूर रहे थे, लेकिन उन्होंने आखिर वो स्विंग अपना पूरा कर दिया। गेंद हवा में चली गई थी और वहां कवर के ऊपर फील्डर को तैनात करके रखा था, डिस्टेंस नहीं मिला, ऊंचाई जरूर प्राप्त हुई थी और वहां कवर के फील्डर ने कोई गलती नहीं की, शानदार कैच किया और एक अली को चलता किया। अली ने अपना काम कर दिया। पावर प्ले में जो रन बनाने चाहिए वो बना लिए उन्होंने। तीन छक्के भी प्राप्त किए थे, दो चौके भी लगाए थे। नौ गेंद के अंदर तेईस रन बना है, बड़ा स्कोर माना जाएगा। स्टार्ट देने का कर्तव्य ओपनिंग सलामती बल्लेबाज जो होते हैं वो उनका होता है। वो अगर अपनी विकेट भी बचाते और रन बना के देते अपनी टीम के लिए स्टार्ट देते तो बड़ी बात है। तीन ओवर में बड़ा स्टार्ट अपने टीम को लंबे लक्ष्य की ओर ले जाता है, जो उन्होंने अपना काम खत्म करके नए बैट्समैन के लिए आसान सा रास्ता बना के बाद वापस चले गए। उनके स्थान के ऊपर यहीं से खेल में जुड़ जाएंगे जन्नत, जो कि जन्नत बहुत अच्छा खेलते हैं, तो ये पावर प्ले का भी एडवांटेज वो ले पाएंगे। जन्नत बहुत अच्छे बल्लेबाज है, उन तीन बल्लेबाज उनकी स्ट्रेंथ है, सैम आर्मी की बल्लेबाज है और बॉलिंग भी उनकी अच्छी है, लेकिन साउथ Team Abu Abu Dhabi का ये बॉलिंग साइड उनका बहुत पावरफुल है। लेकिन पता नहीं आज Naveen-ul-Haq को ओवर शुरुआत नहीं करवाई, वरना हमेशा वो खतरनाक साबित हो जाती है। गेम पटकी हुई थी, लेग स्टंप के बाहर जा रही थी तो बैट्समैन तुरंत शॉर्ट आर्म पुल खेल दिया था। वहां स्क्वायर लेग के फील्डर को थोड़ा भागना पड़ा था। इसके पहले बैट्समैन ने अपना रन पूरा कर लिया था। जन्नत ने अपना खाता खोल दिया एक रन के साथ और टीम का स्कोर पहुंचा इकतीस रन के ऊपर। तीसरा ओवर जारी है। अली अपने आप से नाराज जरूर है क्योंकि वो लंबी इनिंग्स खेलना चाहते थे और अक्सर मैंने देखा है कि जब उनको ऑफ स्टंप के बाहर ज़्यादा बाहर की तरफ वाइड रेंज वाली गेंद मिलती है और वो खड़े खड़े प्रहार करते हैं तो कवर में वो आउट हो जाते हैं, जो यहाँ पे हुआ। ये गेंद काफ़ी अच्छी थी, थोड़ा रूम बनाया था, आगे चार्ज हो गए थे, डाउन the wicket गए थे और गेंद की पिच की लंबाई से थोड़े से दूर हो गए और वहां से गेंद ने बाहर की ओर चली गई थी। कीपर के पास टाई की सबसे बढ़िया गेंद थी। अगर वो थोड़ी भी गलती हो जाती, अगर बल्ले को कुछ लग जाता तो एज लगने का चांस बना हुआ था। टाई अब सफल हो गए और पावर प्ले के अंदर नए बैट्समैन जब आ गए तो उनके पास मौका है कि उनको खामोश रखा जाए और ये ओवर को थोड़ा छोटा किया जाए। फिर से अंदर आती गेंद थी, गेंद ने बल्ले का ऊपरी किनारा लिया, बड़ी रफ्तार से निकल गई थर्ड मैन क्षेत्र में और एम्पायर का इशारा चार रन का। हम पहले वही बात कर रहे थे कि अगर गेंद लग जाती तो वाकई में एज लग सकता था, क्योंकि वो आउटस्विंगर हो रही थी। यहाँ पे ऐसा ही हुआ, गेंद पिचिंग करने के बाद थोड़ी ऑफ स्टंप के बाहर हो जा रही थी, बैट्समैन आगे निकल आए थे, आखिर उन्होंने अपना स्विंग पूरा कर दिया था तो बल्ले के ऊपरी हिस्से से लगी थी, हवा में जरूर चल चली गई थी और स्लिप के फील्डर के ऊपर से जब गेंद चली गई तो ये शानदार चौका। आउटफील्ड काफ़ी तेज है आज, आखिर पावर प्ले का सही फायदा उठा लिया, चौका तो लग गया तो ये ओवर बड़ा हो गया। तीन ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर है पैंतीस run, loss of one wicket. काफ़ी अच्छी शुरुआत मानी जाएगी। ये सिर्फ एक विकेट अली का गया है, लेकिन अली आउट होने के बाद तेईस रन तेईस रन बनाने के बाद आउट हो गए। नौ गेंद के अंदर उन्होंने तेईस रन बनाए थे। आप देखो कितना बड़ा स्कोर दे के गए। और यहाँ से तो अगर बैट्समैन नए आते, एक दो गेंद देख लेते, उसके बाद उन्होंने भी टाई के अंदर एक चौका लगा दिया टाई की ओवर में और थोड़ा मोमेंटम चालू रखा। बट को बुलाया गया है, Amad Butt को बुलाया गया है। काफ़ी अच्छे बॉलर है, अपना पहला ओवर लेके आए, चौथा ओवर शुरू हो चुका है। Team Abu Dhabi का स्ट्रेंथ बॉलर है और स्टार्ट जब मिल गया, बहुत अच्छी गेंद थी। गेंद को हवा में रखा था, लो फुल टॉस था, लेकिन हवा में लहराई थी, थोड़ी बाहर की तरफ जा रही थी। राइटी बैट्समैन है तो उनको थोड़ी सी दिक्कत पैदा जरूर हुई थी, लेकिन यहाँ पे उनका टेक्निक सीम के आ, सीम पकड़ के वो टपका गिराते हैं और उन्होंने क्रॉसिंग बाहर बच सीम के ऊपर से बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। हवा में जब लहराई तो काफ़ी अच्छी गेंद थी, खतरे वाली बात थी, लेकिन बॉलर ने सिर्फ बैट्समैन ने सिर्फ रोक बनाई थी। फिर से देखिए वही गेंद की थी, स्लोअर किया था, रफ्तार की कोशिश नहीं कर रहे, स्विंग कराने में ध्यान रख रहे। जब गेंद को ऊपर किया था यॉर्क कराने की कोशिश तो रोक बनाई थी और सिर्फ एक रन के साथ जनत वहां से निकल गए थे। छत्तीस रन के ऊपर स्कोर रोका हुआ नहीं नफी तुली। और जब स्लोअर गेंद करते तो गुगली गेम थी और टपका खाने के बाद ऑफ स्पिन हो गई थी तो बैट्समैन ने आखिर निगाह जमा के रखी थी, झुके हुए थे और गेंद के ऊपर आके हल्ले हल्के से बल्ला दिया तो अपना रन चुरा लिया। बट Amad Butt काफी अच्छी गोलंदाजी कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए फिर से गन गेंद को फुल कर दिया था, अंदर आती हुई गेंद के अच्छा शॉट लगा दिया था। लॉन्ग ऑन क्षेत्र में फील्डर काफी डीप थे तो वहां गेंद गई थी तो मौका बना था अपना रन पूरा करने का। जन्नत एक रन को ऊपर खेल रहे अब वो सामना करेंगे गौस। दस रन बना चुके हैं, सैंतीस रन के ऊपर स्कोर रुका। फिलहाल इस ओवर में तीन गेंदें बहुत अच्छी गई है और बड़ा कोई लंबा शॉट नहीं दिया, क्योंकि दो अब जो क्षेत्र फील्डर्स जो है, जो फील्डिंग जो है डिप कर दी गई है, पावर प्ले निकल चुका है, तो बैट्समैन थोड़ा सिंगल के साथ जाएंगे, लंबे शॉट की ओर नहीं जाएंगे। कम से कम एक या दो गेंदें उनको देखनी पड़ती है। लेग स्टंप के बाहर गेंद की उनका पीछा किया था, लेकिन अंपायर ने वाइड का इशारा किया था। काफ़ी स्विंग के ऊपर ज़्यादातर ध्यान देते। हमारे साथी कमेंटेटर नरेश भाई यहाँ पे आ चुके हैं, तो welcome Naresh भाई। चार विकेट निकल चुके हैं, अरे सॉरी माफ़ करना, चार गेंदें निकल चुकी है, लेकिन नरेश भी यहाँ पे आ गए हैं तो बहुत मजा आएगा। अब यह है कि अंदर की आती हुई स्लोअर गेंद थी, जैसे ही पढ़ लिया था तुरंत उन्होंने अपना अपना पोजीशन प्राप्त किया था, लेकिन गेंद जब रुक के आई थी तो बल्ले पर सही नहीं आई थी, लेकिन एक रन के लिए निकल गए मिड विकेट के ऊपर। सिंगल के साथ आगे जा रहे जा रहे पिच के। Stay with the single is a good theory. रफ्तार कम हो जाती है, स्लोअर गेंदें कर रहे हैं और अब Team Abu Dhabi का जो स्ट्रेंथ है वो अपनी बॉलर है, तो सही फायदा उठा रहे हैं। लेकिन सैम आरपी एक विकेट जाने के बाद अपने आप थोड़ा समय ले रहे हैं। यहाँ पे
नमस्कार, स्वागत है सभी दर्शकों का। बहुत ही शानदार मुकाबला चलता हुआ। धन्यवाद नितिन जी आपका भी। सैम पार में उन उनतालीस रन बने हैं, एक विकेट गवाया है। काफी मजबूत स्थिति में नजर आ रही है। मात्र तीन दशमलव चार ओवर का खेल हो चुका है। करीम जन्नत और गौज खेलते हुए ये देखिए थोड़ा सा बैकफुट पर गए थे, मिड विकेट में धकेल दिया है गेंद को। ताकत भी, नजाकत भी और चार रन भी, और इस चौके की मदद से पहुंच चुके हैं स्कोर सैम्प आर्मी का तिरालीस रन एक विकेट के नुकसान पर।
जब वो लेग स्टंप छोड़ के थोड़ा रूम बनाया था तो गेम को थोड़ा शॉर्ट पाया, तो बैट्समैन को लाइन अच्छी की थी लेकिन लेंथ थोड़ी कम कर दी थी, तो मौका मिल गया इंतज़ार करके और आखिरी वक्त में उन्होंने स्विंग कंप्लीट किया और मिड विकेट क्षेत्र में जो गैप है वहाँ से बाजू में से गेंद को निकाल दिया और चार रन प्राप्त कर लिए। तैंतालीस रन के ऊपर स्कोर पहुंच चुका है।
एक बार फिर से एबॉट चले अगली गेंद लेकर के लिए। इस बार थोड़ा सा रूम दिया था, लो फुल टॉस गेंद थी, लेकिन पॉइंट में खड़े फील्डर के पास में गई और यहां पर सीधे फील्डर के पास गई। कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। ओवर की हुई समाप्ति। चार ओवर के बाद तिरालीस रन एक विकेट के नुकसान पर। काफी मजबूत स्थिति में यहां पर सैम्प आर्मी। इस मुकाबले की बात करें, Abu Dhabi की टीम गेंदबाजी करते हुए ग्यारह गेंदें अभी तक डॉट्स डाली है इनके गेंदबाजों ने, लेकिन रन भी बहुत आए हैं। तिरालीस रन चार ओवर के बाद, अभी भी छह ओवर बके, बचे हैं, तो निश्चित रूप से एक मजबूत स्कोर बना सकते हैं अगर यहाँ से, क्योंकि विकेट इनके पास है, मात्र एक विकेट गंवाया है। काफी इनकी बैटिंग में गहराई है सैम्प आर्मी की बात करें तो, और करीम जन्नत भी बहुत बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन अभी तक नए आए हैं क्रीज पर, मात्र दो रन बना करके खेल रहे हैं, केवल चार गेंदें खेली है। लेकिन यहाँ पर Adil Rashid आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। देखना होगा किस प्रकार से Adil Rashid अपने ओवर की शुरुआत करते हैं। ये गेंद इस बार थोड़ा सा बैकफुट पर जाकर के ऑन साइड में कवर्स और मिड ऑन मिड ऑफ के बीच में से धकेल दिया था। पीछे फील्डर वहां पर तैनात, उन्होंने गेंद को रोका, फील्ड किया। मौका था बल्लेबाज के पास एक रन चुराने का। सिंगल की मदद से सैम्प आर्मी का स्कोर पहुंचता हुआ चौवालीस रन एक विकेट के नुकसान पर। गोज सामना करेंगे इस बार Adil Rashid का। राशिद चले right arm over the wicket और एक बार फिर से ये देखिए बल्ले का बाहर ही सिरा, बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया था लेकिन आखिरी वक्त में केवल दिशा दे दी और वहां पर फाइनली थर्ड मैन के क्षेत्र में जाएंगे फील्डर और गेंद को रोकेंगे। मौका है तब तक बल्लेबाजों के पास, तेज गति से भागते हुए दो रन पूरे कर लिए। दो रनों की मदद से स्कोर जा पहुंचा है सैम्प आर्मी का छियालीस रन एक विकेट गंवाने के बाद चार दशमलव दो ओवर के बाद। इस बार बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया था, गेंद का पीछा किया था, ऑफ स्टंप के बाहर से घुमाकर मारने का प्रयास किया था। पहला रन तेजी के साथ भागे हैं, दूसरे रन के लिए पलटे दोनों बल्लेबाज। बहुत ही बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट, विकेटों के बीच में काफी अच्छी दौड़ लगाते हुए तैयार नहीं थे लेकिन आखिरी वक्त में दूसरे रन के लिए पलट चुके दोनों बल्लेबाज और काफी चित्ते की तरह तेज भागते हुए दो रन पूरे कर लिए दोनों बल्लेबाजों ने। आखिरी दो गेंदों में दो बार डबल भागे। काफी शानदार मुकाबला चलता हुआ अड़तालीस पर पहुंच चुकी है दो रनों की मदद से सैम्प आर्मी एक विकेट के नुकसान पर। पांचवें ओवर की चौथी गेंद डालेंगे यहां पर Adil Rashid.
चार्ल्स का इंटरव्यू लिया जा, बड़ा अच्छे बैट्समैन है, कीपर है और वो उनकी प्लेयर है उनके, लेकिन वो पांच ओवर में आएंगे और देखना है ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद का पीछा किया था, इनसाइड आउट खेलने की कोशिश की थी, लेकिन ज़्यादा वाइड रेंज में जब गेंद पाई राइटी बैट्समैन के लिए तो कलेक्ट नहीं कनेक्ट नहीं कर पाए और कीपर ने बाकी का काम पूरा किया। यहाँ cricket अच्छा चल रहा है, इंटेलिजेंट बॉलर अपनी लाइन लेंथ से परेशान कर रहे हैं और Team Abu Dhabi का जो स्ट्रेंथ है वो अपनी बॉलर है। देखिए आगे निकल आए थे, गेंद की बाहर की तरफ वाइड रेंज में थी, गेंद को उठा दिया, सही कनेक्ट हुआ, खतरे वाली बात थी लेकिन डिस्टेंस मिल गया था और लॉन्ग ऑफ के फील्डर वहां थे, उनके ऊपर से गेंद चली गई थी और छह रन प्राप्त किए।
बिल्कुल, और इस बार इन्होंने सही सोच के साथ किया, बार बार क्रॉस द लाइन खेलने का प्रयास किए थे, इस बार सीधे बल्ले से ऑन द राइज खेला और वहां पर डिस्टेंस मिल गया और ताकत भी लगाई, छह रन भी प्राप्त किए यहाँ पर बल्लेबाज ने। काफी अच्छी बैटिंग चलती हुई करीम जन्नत और गौज के द्वारा। इस बार बैकफुट पर जाकर पंच कर दिया, मिड विकेट में जा रही है गेंद, डीप मिड विकेट में फील्डर तैनात है। एक रन के साथ दोनों बल्लेबाज अपने छोर बदलेंगे। ओवर की हुई समाप्ति, आखिरी गेंद पर मिलेगा एक रन। अगले ओवर में स्ट्राइक को अपने पास रखेंगे गोज और सैम्प आर्मी का स्कोर है पचपन रन एक विकेट के नुकसान पर। पांच ओवर का खेल और बचा है शेष इस मुकाबले में। Abu Dhabi के गेंदबाज डालेंगे पांच और सैम्प आर्मी के बल्लेबाज करेंगे उनका सामना, लेकिन देखना होगा कि क्या इन तीस गेंदों में और कितने रन आ सकते हैं। तीस गेंदों में, पहली तीस गेंदों में पचपन रन आए तो यहां से अगली तीस गेंदों में लगभग सत्तर अस्सी रन आएंगे, तब निश्चित रूप से एक सम्मानजनक स्कोर यहां पर देखने को मिल सकेगा।
जब अपने बैट्समैन, जब आपके पास अच्छे बैट्समैन आपके पीछे बैठे हैं तो आपका एक हौसला बुलंद हो जाता है कि अगर मैं रिस्क लेते हुए अगर आउट भी हो गया तो मेरे पीछे बहुत अच्छे बैट्समैन है, तो ये हौसला बुलंद होता है, टीम वर्क जिसे कहते हैं, और उनका हौसला बुलंद हो जाता है। लंबी शॉट अटेम्प्ट करने में डरते नहीं है। एलन लेफ्ट आर्म स्पिनर है, उनको बुलाया, ज़्यादातर बहुत अच्छी गेंदें करते, गुगली गेंद करते, ऑफ स्पिन करवाते, वेरिएशन उनके पास ज़्यादा। ये वो राउंड द विकेट बॉलिंग करने का निर्णय किया था, मिडल स्टंप से कट हो गए, थोड़ी लेग स्टंप की ओर आई थी तो बैट्समैन थोड़े स्टंप छोड़ दिए थे, लेग लेग स्टंप से बाहर की ओर चले गए थे और इनको कवर में धकेल दिया। काफ़ी अच्छा शॉट थ्रो था, लेकिन सीधा प्लेयर के सामने था तो उनको मौका बन गया उनके पास सिंगल रोटेट करने का। अच्छे स्पिनर, इंटेलिजेंट स्पिनर्स बॉलिंग कर रहे हैं, दोनों स्पिनर्स को लगाया गया है। यहाँ पे देखिए गेंद को उठा दिया, खतरे वाली बात हो सकती है जब गेंद को फ्लाइट करवाया था ऑफ स्टंप को काफी देर तक हवा में है, लेकिन वहां ऊंचाई प्राप्त हुई थी, दूरी नहीं मिली थी और एंड मौके में सीधी सी गेंद फील्डर के पास थी और उनके हाथ से कैच फिसल गया। ये समझो कि कैच फिसलता है तो मैच भी फिसलता है। काफी अच्छी कोशिश जरूर की थी, नीचे आया था, लेकिन स्पिनर को स्पिन के विरुद्ध खेलना हमेशा खतरे वाली बात होती है। ये रूम बनाया था, फिर से गेंद को उठा दिया, लेकिन सही एलिवेशन प्राप्त हुआ, गैप प्राप्त हुआ और गेंद चली गई सीमा रेखा के ऊपर से। शानदार छह रन। अब रन बनेंगे ही बनेंगे, रिस्क लेंगे ही लेंगे, क्योंकि इनके पास अब तक विकेट बचा हुआ है, सिर्फ एक विकेट का नुकसान हुआ है और बड़े बैट्समैन उनके पीछे बैठे हैं, तो इनका हौसला तो बुलंद हो जाए। जब रिस्क विकेट के जुगाड़ के ऊपर अगर अच्छे विकेट की खोने की चिंता चली जाती है तो यकीनन रन बनते हैं। देखिए फिर से गेंद की पिच लग गए थे और सीधा उठा दिया था वहां पे, बड़ी रफ्तार से गेंद चली सामने वाले भी एंगल में सीधी चली गई सीमा रेखा के ऊपर से। ये कंटिन्यूस दूसरा छक्का, दो छक्के प्राप्त कर लिए। वो अपने कदमों का इस्तेमाल करते हैं, गेंद की पिच तक पहुंच जाते हैं और जब विद स्पिन खेलते हैं तो उनको सही डिस्टेंस भी प्राप्त होता है, पावर जनरेट होता है। दो खिलाड़ी देखते हो गए, देखते ही रह गए, उनके बीच में बीच में से गेंद सीधी चली गई। एलन की स्पिन इफेक्ट थोड़ी कम यहाँ पे दिखाई दे रहा है। परिवर्तन के दौर के ऊपर जब इन्होंने गेंद को थोड़ा सा चेंज किया था तो बैट्समैन ये समय में अपना चार्ज नहीं हुए थे, इंतजार किया था, लेट गेंद को देखा, आने दिया, गेंद को टैप किया और सिंगल लेके स्ट्राइक अपने साथी को रोटेट किया।
बिल्कुल, लेकिन यहाँ पर काफी अच्छी cricket देखने को मिली। क्या लंबे लंबे छक्के देखने को मिले इस ओवर में, दो छक्के लग चुके हैं। अगली गेंद इस बार फिर से घुमाकर खेलने का प्रयास किया था, लेकिन इस बार गेंद और बल्ले का कोई संपर्क नहीं और बाकी का काम पूरा किया विकेट कीपर ने। ओवर की हुई समाप्ति। छह ओवर के बाद सैम्प आर्मी सत्तर पे एक, उनतालीस रनों पर खेल रहे हैं। यहाँ पर गोज मात्र बीस गेंदों का सामना किया है। करीम जन्नत ने अभी तक रन बनाए नहीं है क्योंकि उनके पास स्ट्राइक रही नहीं है, ज्यादा देर तक स्ट्राइक को अपने पास रखा है गोज ने और उन्होंने अच्छा cricket भी खेला है, रन भी बनाए हैं अपनी टीम के लिए।
पहला और चौथा ओवर देखा जाए तो सबसे कम रन वाला ओवर है। तो अब तक जो छः ओवर हुए उनमें से दो ओवर बहुत कम रन वाले थे, लेकिन फिर चार ओवर में एक्सेलरेशन किया था। देखिए रिवर्स गेंद को खेलने का सही निर्णय था, लेकिन रफ्तार से जब गेंद निकली उन्होंने चेंज कर दिया था लाइन को, तो नुकसान नहीं हुआ। Adil Rashid बड़े तेज स्पिनर है और ज़्यादातर इंग्लैंड की ओर से बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। आज वो Abu Dhabi के लिए भी अपना करते हुए निभाते जा रहे हैं। सत्तर रन के ऊपर स्कोर रुका है, बैट्समैन तैयार, गुगली की स्पिन लेग स्पिन करवाया था, जब पिचिंग जब लेग स्टंप के ऊपर था, बैट्समैन बैक फुट पे थे, एंड तक इंतजार किया और वहां मिड विकेट क्षेत्र और लॉन्ग ऑन के बीच में से गेंद को उठा दिया हवा में और ये शानदार छह रन प्राप्त किए।
क्या बात है, क्या शानदार छक्का लगाया, बैकफुट पर जाकर के पंच किया था और छह रन। क्या गजब की बल्लेबाजी चलती हुई। Gauge is on the fire. पिछले ओवर में दो छक्के, इस ओवर में दूसरी गेंद पर छक्का लगाकर इन्होंने बता दिया है कि ये ओवर भी बहुत बड़ा रहने वाला है सैम्प आर्मी के लिए। एक बार फिर से Adil Rashid, एक बार फिर से लंबा शॉट खेलने का प्रयास किया था, लेकिन इस बार काफी दूर रखा था गेंद को, मिड विकेट में जा रही है। एक रन तेजी के साथ भागकर पूरा कर लिया है। क्या दो रन? जी हाँ, और दो रन भी आसानी के साथ दोनों बल्लेबाजों ने मुकम्मल कर लिए हैं। बहुत बढ़िया रनिंग बिटवीन the wicket. इन दो रनों की मदद से गॉज पहुंच चुके हैं सैंतालीस, सैंतालीस रनों के अपने व्यक्तिगत स्कोर पर और सैम्प आर्मी को पहुंचा दिया है अठहत्तर, अठहत्तर रन एक विकेट के नुकसान पर। 6.3 ओवर के बाद सैम्प आर्मी। Adil Rashid एक बार फिर से चले right arm over the wicket, एक बार फिर से कवर्स में शानदार ड्राइव कर दिया है, पीछे फील्डर है लेकिन फील्डर की पहुंच से काफी दूर गेंद चली जाएगी गोली की रफ्तार से एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री लाइन के बाहर चार रनों के लिए। एक और चौके की मदद से गॉज ने अपने पचास रन भी पूरे कर लिए हैं और बहुत ही शानदार पारी निकलती हुई यहां पर गॉज के बल्ले से। चौबीस गेंदों का सामना किया है, इक्यावन रनों की पारी खेली है। आज इनको मौका मिला है बल्लेबाजी करने का, अपनी टीम में शामिल हुए हैं आज सैम्प आर्मी के लिए और क्या लाजवाब इनिंग आज इनके बल्ले से देखने को मिली। एक बार फिर से लपेट करके मार दिया है गेंद को, मिड विकेट के ऊपर से गेंद जा रही है हवाई यात्रा पर और यहां पर देके जाएगी गॉज को पूरे आधा दर्जन रन। एक और छक्का लगता हुआ इस ओवर का दूसरा छक्का गॉज के बल्ले से निकलता हुआ।
सही बताया आपने, जब लेग स्पिन होती है और वो भी ज़्यादा ऑफ स्टंप से ज़्यादा बाहर रहती है तो ऐसा नहीं है कि वो स्पिन के विरुद्ध खेले तो छक्का नहीं आता। इन्होंने साबित कर दिया कि स्पिन के विरुद्ध अगर छक्का भी लगता है लेकिन आपको गेंद के पीच के बराबर आ जाना चाहिए और विद स्पिन खेलना पड़ता है और बल्ले के बीचों बीच लगता है तो उनको डिस्टेंस मिला और बड़ा रिस्की शॉट लेकिन छह रन में कन्वर्ट कर दिया। फिर से गेंद वाइड रेंज में थी, वहां से कटा कोई थोड़ी बाहर की तरफ जा रही थी तो इन्होंने काफ़ी अच्छा शॉट खेल दिया था एक्स्ट्रा कवर में और वहां पे जब तक फील्डर फील्ड करते उन्होंने अपना रन प्राप्त किया। काफ़ी तेज है, इनका प्लानिंग सही है। अट्ठावन रन के ऊपर पहुंच चुके हैं। सैम्प आर्मी का स्कोर पहुंचा नवासी रन सात ओवर की समाप्ति के बाद। पहले पांच ओवर्स में इनका इरादा था कि एक एक आदमी खड़ा, एक एक क्रिकेटर खड़ा रहेगा पिच के ऊपर, दूसरा रिस्क लेगा। अच्छा प्लानिंग चल रहा है और जब विकेट दो ओवर्स अच्छे भी थे तो उन्होंने अपना धीरज नहीं खोला, लेकिन अली एक साइड से फायर कर रहे थे और ये बैट्समैन सेट होता जा रहे थे। और पांच ओवर्स के बाद देखो ये बैट्समैन सेट होने के बाद वो चार्ज होने लगे और दूसरे नए बैट्समैन सेट हो रहे हैं, लेकिन उनके पीछे जो आने वाले बैट्समैन है वो बड़े बैट्समैन हैं, तो इनका हौसला बुलंद हो गया और वो लंबे लंबे छक्के लगा रहे हैं। अच्छी शुरुआत हो चुकी है। अब चार सौ ओवर जो जो ओवर बचे हुए हैं उनके अंदर अगर बड़ा बड़ा ओवर आया पंद्रह बीस रन वाला तो यकीनन 120 के ऊपर से स्कोर चला जाएगा।
उनसठ रनों की पार्टनरशिप हुई है और मात्र करीम जन्नत के चार रन उसमें है। काफी अच्छी पार्टनरशिप है और सारे रन बटोरे हैं वहां पर गॉज ने। उनसठ रनों की पार्टनरशिप में पचपन रनों का व्यक्तिगत योगदान रहा है गॉज का। क्या खूबसूरत पारी इनके बल्ले से देखने को मिली है। हज़गलियो आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। पहले ओवर में थोड़े से महंगे साबित हुए, दूसरे ओवर की पहली गेंद पर रन नहीं मिला है। हैजगुलू चले right arm over the wicket, सामने बल्लेबाज गॉज तैयार। क्या बड़ा शॉट है, जी नहीं, इस बार बल्लेबाज को फॉलो किया गेंदबाज ने और एक रन इसी बीच दोनों बल्लेबाजों को मिल जाएगा मिड विकेट के क्षेत्र में। वहां पर फील्डर जब तक गेंद को उठाकर थ्रो करेंगे। स्कोर जा पहुंचा है एक रन की मदद से नब्बे रन एक विकेट के नुकसान पर। सात दशमलव दो ओवर का खेल हो चुका है। अपने स्पेल का दूसरा ओवर डाल रहे हैं। विकेट की दरकरार अभी भी इनको है। क्या इन चार कदमों में सफलता दिलाएंगे अपनी टीम को? हेड से गुल्लू चले एक बार फिर से, सामने करीम जन्नत, बड़ा शॉट, कड़ा शॉट, बहुत ऊंची गई है, दूर कितनी गई है देखना होगा, और ये दूर भी बहुत गई है। इस बार करीम जन्नत ने लगा दिया है एक शानदार छक्का। कहते हैं ना कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, गौस को देखकर करीम जन्नत ने खोले अपने हाथ और लगा दिया शानदार जानदार जबरदस्त छक्का।
बहुत लेट खेले थे, जब इन्होंने देखा गेंद को शॉर्ट है तो एंड मौके तक वो पीछे चले गए थे, अपने पीछे जो बैकफुट पे गए थे और ज़्यादातर वेट उन्होंने ट्रांसफर किया था, पोजीशन प्राप्त कर लिया था, एंड तक निगाहें जमा के रखी थी। फिर बड़ा हाई हाई बैकलिफ्ट लिया, बल्ले के बीचों बीच लिया और ये शॉट में तो उनकी ताकत भी दिख रही थी, तो डिस्टेंस मिल गया, एक छक्का कन्वर्ट कर लिया जो इनका कर्तव्य था। अब जन्नत आगे आने वाली तीन गेंदों का सामना कर रहे, देखे गेंद को लंबा शॉट लगाने की कोशिश की थी लेकिन रूम जो चाहिए आगे वो नहीं मिला था, हाफ वॉली शॉट था, लपेटने की कोशिश की थी लेकिन वहां पर ग्राउंड के सहारे गेंद चली गई थी। लॉन्ग ऑन के फील्ड लॉन्ग ऑन के फील्डर के पास स्पिन के भी जरूर था लेकिन एक रन से निकल गए थे। अब बड़े रन बनाने वाले गॉस वहां पे हाजिर है, 59 के ऊपर खेली, आगे निकल आए थे, कदमों का इस्तेमाल किया था और काफी अच्छा शॉट खेला था लेकिन वहां पे उनको गैप जनरेट नहीं हुआ था, सीधी लॉन्ग ऑफ के फील्डर के पास चली गई थी। एक रन के साथ उनको अपना संतोष करना पड़ेगा और अब तक पांच गेंदें हो चुकी, एक छक्का आ चुका है, तो ये बड़ा ओवर तो माना जाएगा। लेकिन अब जो एक, एक, एक ओवर में कम से कम बड़े दो लंबे शॉट लगाने पड़ेंगे क्योंकि उनका सिर्फ एक ही विकेट गया, उनके बड़े, उनके पास बड़े बैट्समैन भी है, तो आप ज़्यादा कोशिश भी करेंगे अंदर की तरफ। काफ़ी इंटेलिजेंट गेम, परिवर्तन के दौर के ऊपर बॉलर की चतुराई का यहाँ उत्तम नमूना, जब उन्होंने स्टंप छोड़ दिए थे, वो देख रहे थे कि रूम बनाने की कोशिश में, तो वहाँ से लेग स्टंप के बाहर पिचिंग करने के बाद उनको गुगली गेंद किया और अंदर की तरफ लाए थे, तो उनको कोई मौका ही नहीं मिला, सही तरीके से बल्ले पे नहीं आए। फिलहाल डॉट गेंद, ओवर की समाप्ति।
बिल्कुल काफी अच्छी बल्लेबाजी यहाँ पर होती हुई, लगातार शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे वहां पर गॉज, और जैसे ही मौका मिला करीम जन्नत को तो उन्होंने भी अपने बल्ले से यहाँ पर जलवा बिखेरा और रन बटोरे। काफी रन बटोरे पिछले ओवर में, लगभग 10 रन आए और उसमें एक शानदार छक्का देखने को मिला। देखते हैं कि अब करीम जन्नत किस प्रकार की बैटिंग करते हैं। एक अच्छी पार्टनरशिप हो चुकी है, बड़ी पार्टनरशिप हो चुकी है। अब यहाँ से आवश्यकता है फिनिश करने की। आखिरी ओवर्स में कितने रन बनेंगे देखना दिलचस्प होगा। अब बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म सेट है यहाँ पर दोनों बल्लेबाजों के लिए, और यहाँ पर 60 रन की एक बहुत बड़ी इनिंग खेल चुके हैं गॉज और स्ट्राइक पर तैनात है। यहाँ पर गेंदबाजी की जिम्मेदारी पेन ने संभालते हुए नौवें ओवर में। ये ऑफ स्टंप से काफी दूर थी गेंद, एम्पायर ने बाजुए खोली, वाइड बॉल का किया इशारा और एक अतिरिक्त रन जाएगा सैम्प आर्मी के खाते में। स्कोर जा पहुंचा एक एक्स्ट्रा के साथ में 99 रन एक विकेट के नुकसान पर। दबाव निश्चित रूप से गेंदबाजों पर देखने को मिलेगा। आखिरी दो ओवर है, दोनों बल्लेबाज सेट है और बड़े-बड़े छक्के लगा रहे हैं। देखना होगा कि क्या इस ओवर में कितने रन बटोरे जाते हैं। पेन एक बार फिर से पहली गेंद वाइड डालने के बाद एक बार फिर से बल्लेबाज की बॉडी लाइन से काफी दूर रख रहे हैं, लगातार ऑफ स्टंप से काफी दूर रख रहे हैं गेंद को, और उसका नतीजा रहा है कि गेंद गई है विकेट कीपर के दस्तानों में। यहाँ पर फॉलो करना पड़ेगा गेंद को और तभी आप रन बटोरेंगे, क्योंकि ये तेज गेंदबाज है और इनको पता है कि अगर ऑफ स्टंप के अंदर रखी, मिडिल लेग स्टंप पर रखी तो निश्चित रूप से बड़ा शॉट मारने का प्रयास करेंगे बल्लेबाज। इनसे बचने के लिए लगातार वो सेफ एरिया में गेंदबाजी करते हुए। इसी बीच अगली गेंद पेन चले, left arm round the wicket गेंदबाजी करते हुए सामने गॉच। एक बार फिर वही कहानी यहाँ पर देखने को मिल रही है, लेकिन इस बार विकेट कीपर से काफी दूर डाल दी गेंद और जा रही है सीमा रेखा बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रनों के लिए।
जब देखिए उनके पास अपने दाएं हाथ वाले बैट्समैन है और दाएं हाथ वाले बॉलर है, तो एंगुलर डिलीवरी का उपयोग सही कर रहे हैं और लगातार परेशान करके रखा था। जब वाइड रेंज पे बॉलिंग करते थे, ऑप्शन की ज़्यादा बाहर की तरफ बनाते थे, तो बैट्समैन लगातार कोशिश कर रहे थे, गेंद उनके बल्ले पे नहीं आ रही थी, लेकिन वहाँ से भी अगर स्विंग होकर बाहर की तरफ चली गई तो वहाँ मौका बन गया था उनके लिए, क्योंकि स्लिप फील्डर कोई नहीं था और चार रन प्राप्त हो गए। फिर से लग, लगातार वही पिचिंग किया था, ज़्यादा वाइड रेंज के ऊपर एक्स्ट्रा कवर में चली गई थी गेंद, उन्होंने काफ़ी अच्छा शॉट टाइमिंग था और वहाँ पे इनसाइड आउट खेल दिया था, काफ़ी अच्छा शॉट मिला था और वहां गैप भी पाया, लॉन्ग ऑफ और कवर के बीच में से गेंद चली गई शानदार चार रन के लिए। तारीफ करना पड़ेगा बैट्समैन की। गेंद की पिच तक से मिनिमम एफर्ट से ये गेंद को सिर्फ लॉफ्ट किया था, दिशा दिखलाई थी तो बल्ला जब गेंद के पीछे था तो माफ करना सिर्फ चार रन थे, वरना थोड़ा बराबर आता तो छक्का भी चला जाता, लेकिन कोशिश अच्छी रही। अब वो सफल हो गए थे और गेंद को सीधा स्टंप में कर दिया और यह खतरे वाली बात जरूर है और ये शायद आउट। जब वो स्टंप सफल हो रहे थे, ऑफ स्टंप की ज्यादा बाहर की तरफ गेंद करते हैं तो बैट्समैन परेशान जरूर हो रहे थे। तो इन्होंने नक्की किया कि वो लाइन पे जब ऑफ स्टंप के वाइड वाली लाइन पे जब बॉलिंग कर रहे तो वो अपने कदमों का इस्तेमाल करते ज्यादा सफल हो गए थे। तो जैसे ही सफल हुए तो परिवर्तन के दौर के ऊपर उन्होंने स्टंप पे गेंद की और यॉर्क करवा दिया। और जब उनका मिडल जो है मिडल स्टंप के ऊपर दो पैरों के बीच में से गेंद हुई, परफेक्ट यॉर्क थी और बैट्समैन को वापस जाना पड़ेगा।
और यही पहले से उनकी प्लानिंग थी पहने की पहली तीन गेंदें ऑफ स्टंप के बाहर डालूंगा और अगली तीन गेंदें यॉर्कर डालूंगा। इसी सोच के साथ वो गेंदबाजी कर रहे थे और उन्होंने कामयाबी प्राप्त की। गॉज को वापस भेजा है और गॉज ने एक शानदार बेहतरीन और गजब की पारी खेली अपनी टीम के लिए। नए बल्लेबाज आए हैं कप्तान David Miller is on crease. Gauge का विकेट जाने के बाद क्रीज पर आगमन हुआ है डेविड मिलर का। 107 पे दो, आठ दशमलव चार ओवर के बाद पहने ने इस ओवर में चार गेंदें डाली है, दो चौके जरूर लगाए लेकिन एक बहुत बड़ा विकेट अपने नाम किया है। दसवां ये उनका मैच, 107 रन बनाए अभी तक इन्होंने, एक सौ सत्तावन का उनका स्ट्राइक रेट। बड़ी पारी अभी भी देखने को मिली नहीं, लेकिन आज बड़ी पारी देखने को नहीं मिल, नहीं मिलेगी, लेकिन बड़े रन देखने को मिलेंगे, बड़ी बाउंड्रीज यहाँ पर उनको दिखानी पड़ेगी क्योंकि मात्र गेंदें बची आठ इस मुकाबले में। Team Abu Dhabi की ओर से आठ गेंदें डाली जानी बाकी है। मिलर तैयार, सामना करेंगे पहने का पहली गेंद का। अच्छी गेंद थी, इस बार कवर्स में गेंद को धकेल दिया है, थोड़ी सी मिसफील्ड हुई है वहां पर, देखना होगा। पहला रन तेजी के साथ भागकर पूरा कर लिया और मात्र एक रन से ही संतुष्ट होना पड़ेगा यहाँ पर दोनों बल्लेबाजों को। सिंगल की मदद से स्कोर एक और रन का इजाफा होता हुआ। क्या शानदार गेंदबाजी यहाँ पर पेन ने की थी। तीन गेंदें ऑफ स्टंप के बाहर रखी और चौथी गेंद पर चटकाया वहां पर विकेट और वापस भेजा गॉज को ड्रेसिंग रूम में। इसी बीच अगली गेंद, आखिरी गेंद डालेंगे पेन अपने ओवर की। सैम्प आर्मी का स्कोर 108 रन दो विकेट के नुकसान पर। करीम जन्नत 11 रनों के व्यक्तिगत स्कोर पर खेल रहे हैं और डेविड मिलर कप्तान फिलहाल अभी भी आए हैं, एक रन के साथ अपना खाता खुला है। आखिरी गेंद डालेंगे पेन है, बड़ा शॉट, कड़ा शॉट, ऑफ स्टंप पे गेंद थी, नीचे रहती हुई थी, उसको धकेल दिया था लॉन्ग ऑन के क्षेत्र में, पीछे वहां पर फील्डर तैनात थे, उन्होंने गेंद को रोका, फील्ड किया। बल्लेबाज के पास मौका था एक रन चुराने का। सिंगल की मदद से एक और रन का इजाफा होता हुआ सैम्प आर्मी का स्कोर 109 रन दो विकेट के नुकसान पर। छह गेंदें बची ऐसे इस, इस पारी में।
पहले बल्ले पहले बल्लेबाजी करते हैं तो उससे ये माइनस पॉइंट रहता है कि उनको पता नहीं चलता है कि कितना स्कोर किया जाए जो सामने वाले बैट्समैन को खामोश चेस करने में थोड़ी दिक्कत पैदा हो जाए, वो नहीं पता चलता। लेकिन जब पहले बल्ले दूसरी टीम है जो फील्डिंग करते हैं उनके पास एक बड़ा आइडिया हो जाता है कि, कि ये रन हमें चेस करना है और यहाँ पे रिस्क लेना है, तो वो अपने टीम के बल्लेबाज को आगे पीछे कर सकते हैं, कुछ प्लान बना सकते हैं कि पावर प्ले के अंदर हम ये बैट्समैन को करते हैं, आगे तुम संभालना, पीछे से हम संभालेंगे, दूसरा पावर प्ले लेंगे, डिफरेंस काटेंगे, दस की एवरेज से चलेंगे, ये सब कुछ पता चलता है। देखिए गेंद शॉट थी, रुक के खेले थे, बल्ले के बीचों बीच आई और हवा में सीमा रेखा के ऊपर से शानदार छक्का।
जी हाँ, बहुत ही शानदार यहाँ पर छक्का लगाता हुआ, थोड़ी सी नीचे रहती हुई गेंद थी, पहले से मन बना चुके थे इस शॉट को खेलने का और छह रन बना दिए। एम एस मरांडी यूट्यूब आपका भी स्वागत है, हमारे साथ जुड़े हैं। जल्दी से वीडियो को अभी तक जिन भी दोस्तों ने लाइक नहीं किया है प्लीज पहले वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आज इस मुकाबले में किस टीम का पलड़ा भारी है और कौन सी टीम इस मुकाबले में जीतने वाली है। Andrew Tye अपने स्पेल का दूसरा ओवर डाल रहे हैं, उन्नीस रन खर्च किए, एक सफलता उनको जरूर मिली है, लेकिन देखना होगा कि इस ओवर में किस प्रकार से बल्लेबाजों को रोक पाने में सफल हो पाएंगे। दूसरी गेंद लेकर के चले right arm over the wicket, अच्छी गेंद इस बार, बिल्कुल सटीक लाइन और लेंथ पर मिड लेग स्टंप पे डाली हुई गेंद उसको मिड विकेट में खेल दिया है। वहां पर जन्नत ने एक रन के साथ बल्लेबाजों ने अपने छोर बदले हैं। अब सामना करेंगे मिलर। Andrew Tye का 116 रन बन चुके हैं यहाँ पर। सैम्प आर्मी का स्कोर 9.2 ओवर के बाद करंट रन रेट लगभग पौने तेरह का। देखना होगा कि क्या यहाँ पर एक चार गेंदें बची है और चार गेंदों में कितने अधिक से अधिक रन मिल पाएंगे, वो ही देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि मिलर एक जाने माने बल्लेबाज, धुआंधार हीटर बल्लेबाज क्रीज पर मौजूद है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन। ये देखिए काफी चतुराई यहाँ पर गेंदबाज के द्वारा, लेकिन पटकी हुई गेंद, बाउंस थोड़ा ज्यादा मिल गया, इस वजह से एम्पायर ने बाजुएं खोली और वाइड बॉल का किया है इशारा। एक अतिरिक्त रन के साथ सैम्प आर्मी का रनों के खाते में इजाफा होता हुआ 117 पे दो, 9.2 ओवर के बाद मात्र चार गेंदें बची है इस ओवर में। Andrew Tye किस प्रकार से बचेंगे डेविड मिलर से, देखना बड़ा दिलचस्प होगा। अगर इनके पाले में गेंद आ गई तो बहुत बढ़िया पूल खेलते हैं, बहुत बढ़िया कवर खेलते हैं, लेकिन इस बार गेंद को धकेल दिया है मिड विकेट के क्षेत्र में, पीछे वहां पर फील्डर तैनात है। काफी अच्छी यहां पर गेंदबाजी, काफी अच्छी सोच के साथ गेंदबाजी करते हुए एक रन के साथ बल्लेबाजों ने अपने छोर बदले हैं, एक और रन का इजाफा होता हुआ। अब आए हैं काफी वक्त से सेट बल्लेबाज करीम जन्नत स्ट्राइक पे, देख रहे हैं कि अगली तीन गेंदों को किस प्रकार से करीम जन्नत खेलते हैं और कितनी बाउंड्रीज उनके बल्ले से देखने को मिलेगी।
रन बना सकते तो जनत ज़्यादा उनके पास चांस है, क्योंकि वो शुरुआत से समय यहाँ पे बिता रहे और सेट बैट्समैन है और मिलर तो अभी अभी आया है, लेकिन सेट बैट्समैन जनत सामना करेंगे और गेंद के पिच के नीचे आते अच्छा शॉट खेल दिया हवा में, लेकिन वहां पे गैप नहीं मिला था, उन पीछे फील्डर थे, लॉन्ग ऑफ के फील्डर, थोड़ा भागना जरूर पड़ा था और उनके हाथों में अच्छा फील्डिंग हुआ। दो रन से नहीं रोक पाए जन्नत को, लेकिन जन्नत तो यही चाहता है कि मुझे किस तरह से भी लंबे शॉट की ओर जाना है। और ज़्यादातर बैट्समैन भी बॉलर की भी तारीफ करनी पड़ेगी, वो लाइन करते हैं, वो लेंथ करते हैं जहाँ से हिट करना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन अगर कहीं भी क्रॉस है ये ऐसे भी करके वो गेंद को लपेट लेते हैं। जन्नत दो गेंद में बड़ा स्कोर करना है, उनको जीताना है। तो देखिए ऑफ स्टंप के ज्यादा बाहर थी, रूम मिला था, उनको समय मिला था अपना कंधे खोलने का, उठा दिया गेंद को लॉन्ग ऑफ के ऊपर से जा रही है, एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से शानदार छक्का। इन्होंने पढ़ लिया था गेंद को, चार्ज हुए थे, गेंद के पिच के नीचे आए थे। आखिर उन्होंने जब देखा कि वो मैं उनके बिल्कुल नजदीक हूं तो उन्होंने पूरा स्विंग दे दिया और बल्ला के बीचों बीच गेंद लगी थी और वहां एक्स्ट्रा कवर के ऊपर शानदार छक्का पाया और गेंद इतनी दूर चली गई कि प्रेक्षक जोन में चली गई थी। एंड मौके पे अकेले बैट्समैन जो सेट है वो रफ्तार बढ़ा रहे, 126 के ऊपर स्कोर पहुंचा। जब लेग स्टंप के बाहर गेंद पाया तो लंबा शॉट लगाना चाहते थे, सही तरीके से बल्ले पे नहीं आई, सिंगल से उन्होंने अपने साथी को इनवाइट किया, स्कोर पहुंचा 127 रन, दो विकेट के नुकसान के ऊपर। जन्नत पहुंचे 27 रन के ऊपर। अब मिलर वो सामना करेंगे और 10 ओवर समाप्त हो चुके 127 रन के ऊपर। हाँ, कोशिश अच्छी की थी, बड़ा ओवर चाहिए था, लेकिन 127 कुछ कम नहीं है, बड़ा स्कोर माना जाएगा यहाँ पे।
बिल्कुल बहुत बड़ा स्कोर माना जाएगा। 10 ओवर आपने खेले और एक सौ सत्ताईस, सात, साठ गेंदों में 128 रनों का लक्ष्य दिया। बहुत मुश्किल होगा यहां से Team Abu Dhabi के लिए। पहली गेंद से आक्रामकता दिखानी पड़ेगी, पहली गेंद से इनको शॉट्स मारने पड़ेंगे, बाउंड्रीज ढूंढनी पड़ेंगे और यहां पर देखना होगा कि क्या इस लक्ष्य को प्राप्त कर पाने में सफल होगी या फिर डिफेंड कर पाएंगे आसानी के साथ गेंदबाज सैम्प आर्मी के। बल्लेबाजों ने तो बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी की है। गॉज ने एक बहुत बड़ी पारी खेली है और उनकी बदौलत ही इस टीम का स्कोर पहुंचा है 127 पे। 128 रन चाहिए इस मुकाबले को जीतने के लिए Team Abu Dhabi को।
देखो मेरे हिसाब से तो चेस करने में थोड़ी तकलीफ पड़ेगी, क्योंकि 120 स्कोर होता है तो वो काफ़ी अच्छा स्कोर हो जाता है। अगर बॉलर्स ने दो ओवर्स भी अच्छे कर लिए और बांध के परेशान कर दिया और पावर प्ले में रन नहीं दिए तो समझ लो ये मुकाबला आखिरी गेंद तक जाएगा और यहाँ उनको कुछ ना कुछ नया करके दिखाना पड़ेगा। अब उनके पास टारगेट हो चुका है कि 127 रन है उनके पास, तो पहले पावर प्ले में आपको डिफरेंस निकालने की कोशिश करनी पड़ेगी। और एक दूसरा जो पावर प्ले है वो आप कब लेते हैं और कौन से बॉलर को सिलेक्ट करते हैं और उनके ऊपर टारगेट बनाने में आप कामयाब रहते हैं कि नहीं, उसका इंतज़ार करना पड़ेगा। आप प्लानिंग के साथ खेलना पड़ेगा और हर बैट्समैन को खेलना पड़ेगा। एक ओवर में एक या दो गेंदें उनको ढूंढनी पड़ेगी लंबे शॉट के लिए। और अगर उनका प्लान सक्सेस हो गया, बॉलर को पढ़ लिया और बॉलर के अंदर आपका प्लान सक्सेस भी हो गया तो आप 127 तक पहुंच सकते हैं। लेकिन अगर बॉलर बॉलर का प्लान सक्सेस हो गया तो आपको आउट करने के बाद वो नीचे की ओर ले जाएंगे और एक नहीं बनाने देंगे। यहाँ 127 नामुमकिन नहीं है, लेकिन थोड़ा टफ जरूर है। यहाँ Team Abu Dhabi की जो स्ट्रेंथ है वो बॉलर है। अगर उन्होंने बॉलिंग करते हुए 100 से नीचे, 100 से नीचे रख लिया होता तो ये बड़ी बात थी कि वो चेस करते तो जब 107, 105, 110 वो स्कोर की और आसानी से पहुंच जाते हैं। लेकिन जब आप 20 रन ज़्यादा है तो वो 20 रन आप परेशानी, परेशानी ख-, ज-, ख-, जरूर खड़ी कर ही सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए नए नए बॉलर्स है, नए नए Team Abu Dhabi का जो स्ट्रेंथ था बॉलर वो आज थोड़ा वीक हो गया, यहाँ से वो रन नहीं कर पाए, उनको सामने वाले बैट्समैन के ऊपर ब्रेक नहीं लगा पाए। लेकिन उसके लिए तो मैं फुल मार्क्स देता हूँ सभी बैट्समैन को जिन्होंने रन बनाया। और कप्तान जो थे अस-, अली, इन्होंने क्या स्टार्ट दिया था। पहले कल से ही वो पावर में लग रहे थे, कल उन्होंने बहुत रन बनाया था, कॉन्फिडेंस उनके पास है। और जब उनको अपनी फेवरेट गेंदें मिल गई स्टंप के आजू बाजू में तो वो समझ लो उन्होंने लंबे शॉट कन्वर्ट कर दिए। जब उनको वाइड रेंज वाली ऑफ स्टंप के ऊपर वाइड रेंज वाली गेंद मिलती है वहाँ वो दब जाते हैं, वो उनका वीक जोन है। और Team Abu Dhabi के बॉलर ने आखिर में जब उनका विकेट लिया तो वही लाइन थी जहाँ वो बार बार आउट हो गए थे। लेकिन उसके पहले तो उन्होंने अपना कर्तव्य पूरा कर दिया था। नौ गेंद के अंदर तेईस रन, अब देखो जब चेस करते हुए ये स्कोर करना है तो बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन पहले बाली बल्लेबाजी करते हैं तो आपके पास मौका बनता है और उन्होंने स्टार्ट दे दिया। उसके बाद वो स्टार्ट मिला तो वही एडवांटेज मिल रहा था, रन बनते ही जा रहे थे, बनते ही जा रहे थे। और उनके नए बैट्समैन को थोड़े सेट जरूर हो गए, जनत जो कि शुरुआत के अंदर थोड़ा सेट हो गए थे, समय निकाला था, लेकिन उसके बाद हर चार और छः में कन्वर्ट कर दिया। तो ये जो रन बनते हैं वो पार्टनरशिप में बनते हैं। आपके नॉन स्ट्राइकर भले आपके पाँच रन करते या दो रन करते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्राइक देते हैं तो उस, और आपके सामने वाले बैट्समैन छक्के लगाते हैं तो समझ लो कि ये स्कोर आपके अंदर हो रहा है, आप रन निकलवा रहे हैं, आप टीम के लिए बहुत कुर्बानी दे रहे हैं। ये पार्टनरशिप होती है, रन बनाने का तरीका होता है, ये यहाँ पे देखने मिल रहा है। अब Team Abu Dhabi बहुत अच्छी है, लेकिन उनके जो हीटर्स है और जो हमेशा रन बता बनाते हैं उनको आज बड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी, क्योंकि वो चेस कर रहे हैं और चेस करने वाले की टीम के लिए एडवांटेज है, लेकिन डिसएडवांटेज वो भी है कि इनको एक रन ज़्यादा करना पड़ता है। एक रन कभी-कभी तो बहुत मुश्किल ही करता है, लेकिन एक रन ज़्यादा करना पड़ता है और पहले बल्लेबाजी के लिए ये फ़ायदा होता है। तो देखिए दोनों गेंद और बल्ले के बीच में ये बड़ा संघर्ष है। आज जो संघर्ष हो रहा है वो जो भी टीम जीतेगी वो तीसरे नंबर प्राप्त कर लेगी। ये तीसरे नंबर के लिए यहाँ पे जंग चल रहा है और वो भी बड़ा मुकाबला है। दर्शकों को बहुत मजा आ रहा है, बहुत सारे दर्शक यहाँ पे आज का दिवस का ये मैच देखने चले आए हैं, क्योंकि आज दोनों मैच होंगे, बड़े मैच होंगे, तो यहाँ पे सिर्फ आनंद ही आनंद है, मनोरंजन बहुत ज़्यादा है। और वहाँ रूबरू, वहाँ पे अगर आप रूबरू जाके भी मैच का नज़ारा करते हैं तो टी टेन है तो आपको चौके छक्के विकेट डांस वहाँ देखने मिलता है। और रूबरू में बहुत, ये तो भैया वहाँ पे जन्नत है और आज जन्नत ने भी रन बनाए, लेकिन वहाँ पे देखिए cricket के लिए स्वर्ग माना जाता है ये ग्राउंड और पिच भी बहुत अलग अलग पिच है। तो यहाँ तो टी टेन का सिलसिला चालू हो सकता है, इसका भी वर्ल्ड कप आएगा। डेवलप cricket है। आज के सभी क्रिकेटर्स को ये हमने इंडिया का फिफ्टी वाला मैच देखा था तो दूर हुआ था भैया ट्वेंटी वाला ठीक है, अब ट्वेंटी से में तो ये लगता है कि टेन वाला सही है। बहुत डेवलप होना पड़ता है, बड़ा लंबी लंबी सोच रखनी पड़ती है, नया नया तरीका होना चाहिए, आपको होमवर्क ज़्यादा करना पड़ता है, आपको प्रैक्टिस ज़्यादा करना पड़ती है और आपको अभ्यास करना पड़ता है कंप्यूटर के ऊपर कि बॉलर इस उनका इरादा ये है तो इस गेंद के ऊपर जब वो क्रॉस थियरी यूज़ करते हैं ज़्यादातर और अपने पैर में पैर पकड़ लेते हैं, तो जब वो गेंदें आती है लेफ्ट आर्म बॉलर अगर आपको राइटी बैट्समैन के लिए कोना कोने में बॉलिंग करता है और एंगल एंगुलर डिलीवर, तो उनको किस तरह से खेला जाए वो उनका अभ्यास करना पड़ता है। डेवलप cricket है, बड़ा डेवलप cricket, ये टी टेन नहीं है, आने वाले टी टेन वर्ल्ड कप की शुरुआत यहाँ से हो जाएगी। ये उनका ट्वेंटी वाला दौर खत्म हो जाएगा, टी टेन वाला होगा और बड़े cricket यहाँ पे देखने मिलेगा।
बिल्कुल निश्चित तौर पर एक अच्छी और नई शुरुआत हमें देखने को मिल रही है टी टेन सीरीज के अंदर। हमने देखा कि बहुत सारे प्लेयर्स बड़े और अंतर्राष्ट्रीय cricket में खेलने वाले भी प्लेयर्स इसमें शामिल हो रहे हैं, तो निश्चित रूप से ये भी एक बहुत बड़ा मंच आगर आगे जाकर के होगा और एक अलग प्रारूप तैयार हो रहा है cricket के लिए और हम सब के लिए वो भी सामने दिखाई दे रहा है हमको। लेकिन आज किस प्रकार से यहाँ पर बैटिंग हुई है उस पर एक नज़र डाल लेते हैं। सैम्प आर्मी के बल्लेबाजों ने किस प्रकार से बैटिंग करी है उस पर नज़र डाल लेते हैं कि मोइन अली कप्तान आए थे वहां पर शुरुआत करने के लिए, टीम की और पारी की शुरुआत करने के लिए आए थे। तेईस रन बनाए उन्होंने अपनी पारी में, नौ गेंदों का सामना किया, बहुत ही ताबड़तोड़ धुआंधार पारी खेल करके गए। दो छक्के और दो चौकों की मदद से उन्होंने तेईस रन बटोरे अपनी पारी में। लगभग ढाई सौ का स्ट्राइक रेट रहा है उनका इस मुकाबले में। उसके बाद गॉज ने क्या शानदार इनिंग खेली है, बॉल्ड जरूर किया था उनको पहने, लेकिन उससे पहले पहले वो इतनी बड़ी इनिंग खेलकर चले गए थे कि उसके लिए वहां पर गेंदबाजों के पास आउट करने के लिए उनको कोई गेंद नहीं थी। अड़सठ रनों की उन्होंने पारी खेली, तैंतीस गेंदों का सामना किया और छह चौके लगाए अपनी पारी में। पांच छक्कों की मदद से उन्होंने एक बहुत बड़ी पारी खेल करके यहाँ पर शानदार लक्ष्य की तरफ अपनी टीम को पहुंचाया। 206 रन का इस दौरान उनका स्ट्राइक रेट रहा है। करीम जन्नत नाबाद रहे, 27 रनों की शानदार not out पारी खेली, 16 गेंदों का सामना किया, तीन छक्के उन्होंने अपनी पारी में लगाए, 170 का उनका स्ट्राइक रेट। डेविड मिलर की बात करें, आखिर में आए not out रहे, मात्र दो रन बनाए उन्होंने अपनी पारी में, दो गेंदों का सामना किया और वहां पर लेकिन उनसे पहले उनके बल्लेबाजों ने बहुत सारे रन बना लिए थे, उनकी जरूरत नहीं थी, आखिर में आए थे, उनको जरूरत थी करीम जन्नत को स्ट्राइक पे रखना और उन्होंने वो काम बखूबी किया है बतौर कप्तान के रूप में। तो इस प्रकार से आज इनकी बल्लेबाजी रही है। और गेंदबाजी में देखना होगा कि आज तीक्षणा किस प्रकार से गेंदबाजी करेंगे और करुणा रत्न, इन दोनों श्रीलंकाई गेंदबाजों पर खास करके जो है वो दारोमदार रहेगा कि वो अपनी गेंदबाजी से किस प्रकार से प्रभावित करते हैं बल्लेबाजों को, Team Abu Dhabi के बल्लेबाजों को, क्योंकि अभी तक जितने भी मुकाबले हुए हैं तीक्षणा की काफ़ी अच्छी यहाँ पर प्रभावित कर देने वाली गेंदबाजी रही है इस टी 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 टेन सीरीज की बात करें तो। और अब बात कर लेते हैं Abu Dhabi के बल्लेबाजों की, किस प्रकार से आज प्लेइंग इलेवन में उनके बल्लेबाज उतरेंगे। Fabian Allen है, अगर इनको नहीं रोका तो फिर यहाँ पर ये किसी भी गेंदबाज को छोड़ेंगे नहीं। बहुत हार्ड हिटर है, लंबे लंबे छक्के लगाते हैं। एक बार सेट होने के बाद फिर इनको आउट करना बहुत मुश्किल होगा। Alishan Sharafu है, इस सीरीज की बात करें तो इनका एवरेज 18 का रहा है, कुछ ज़्यादा रन आए नहीं है इनके बल्ले से। 117 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हैं, रन बटोरते हैं सामने वाली टीम के सामने, गेंदबाजों के सामने। और Fabian Allen की बात करें तो उनका एवरेज लगभग 34 के आसपास है, प्रत्येक मैच में चौंतीस, पैंतीस, तीस, पैंतीस रन बनाते हैं। लेकिन इस मैच में कुछ अलग करना पड़ेगा, 50-60 रनों की पारी खेलनी पड़ेगी। 171 का उनका स्ट्राइक रेट है, स्ट्राइक रेट भी 171 से बढ़ा करके उनको 200 के ऊपर ले जाना पड़ेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्कोर है, ज़्यादा रनों का आप चेज कर रहे हैं, तो यहाँ पर स्ट्राइक रेट सुधारना पड़ेगा और पारी भी बड़ी खेलनी पड़ेगी। दो काम यहाँ पर Fabian Allen को करने पड़ेंगे। Adil Rashid है, उन्होंने पिछले मैच में अपना काम बखूबी निभाया था, लेकिन आज इस मुकाबले में किस प्रकार से वो बल्लेबाजी करते हैं वो भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। 61 के एवरेज से रन बनाए, 148 का उनका स्ट्राइक रेट है। Andrew Tye ऑलराउंडर है, कप्तान है। आज कप्तान को देखते हैं कि मौका कब मिलता है बल्लेबाजी करने का और कितने नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरते हैं, वो भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। Peter Hatzoglou, Kamran Atta, Amad Butt और Carl DSo, Rasooli, Abid और पैने, ये है आज की इनकी प्लेइंग 11। देखना होगा कि आज किस प्रकार से इनकी बल्लेबाजी देखने को मिलती है और इस विशाल से स्कोर को किस प्रकार से हासिल करते हैं। आज की गेंदबाजों की बात करें तो Abu Dhabi की ओर से पेने ने 2 ओवर डाले, 16 रन खर्च किए, एक सफलता प्राप्त की। हजोगलू ने 2 ओवर डाले, 24 रन खर्च किए, एक भी विकेट हाथ में लगा नहीं इनको। Andrew Tye ने 2 ओवर डाले, 30 रन खर्च किए, एक सफलता इनको मिली। बट ने 1 ओवर डाला, 7 रन खर्च किए, एक भी सफलता इनको मिली नहीं। Adil Rashid ने 2 ओवर डाले, 31 रनों को खर्च किया और एक भी विकेट Adil Rashid को मिला नहीं। Fabian Allen ने भी 1 ओवर डाला, 15 रन खर्च किए, सफलता नहीं मिली इनको भी। लेकिन सफलता मिलेगी कैसी जब आपकी सामने वाले बल्लेबाज धुआंधार बल्लेबाजी कर रहे हैं, बड़ी बड़ी इनिंग्स खेल रहे हैं। तो अभी यहाँ पे दारोमदार है इनके बल्लेबाजों पर, किस प्रकार से बल्लेबाजी करेंगे Fabian Allen, Alishan Sharafu. Sharafu को मौका लगातार मिलता रहा है, लगातार मिलता रहा है, लेकिन इतने कुछ रन उनके बल्ले से आए नहीं है अभी तक, कोई बड़ी इनिंग्स देखी नहीं है अभी तक उनके बल्ले से। तो आज उनके पास मौका है और आज इस मौके का किस प्रकार से फायदा उठाते हैं वो देखना दिलचस्प होगा। और Fabian Allen को भी आज बड़ी पारी खेलने की आवश्यकता है, बड़ी पारी और तेज तर्रार ताबड़तोड़ पारी खेलने की आवश्यकता है। 128 रनों के लक्ष्य का पीछा कर रही है आपकी टीम, तो यहाँ पर आपको सेट होने के लिए एक भी गेंद नहीं है, नजरें जमाने के लिए एक भी गेंद नहीं है। पहली गेंद से आपको ड्रेसिंग रूम में सेट होकर के आना है। साठ साठ गेंदों में 128 रन बनाने के लिए शुरुआत से ही अटैकिंग मोड अपनाना पड़ेगा। पावर प्ले में अब विकेटों को बचाकर रखना बहुत जरूरी है। विकेट गंवा दिए तो दबाव, प्रेशर वो बाकी वाले बल्ले बल्लेबाजों पर आएगा और दबाव में रन बहुत मुश्किल से बनते हैं।
अब ये जो जंग है वो तीसरे नंबर के लिए, जो भी जो जीतेगा वो तीसरे नंबर के लिए अभी वो लड़ाई चल रही है। तो अब दोनों टीमें काफ़ी है, आज उनको पता है कि जो भी करना है, Abu Dhabi के ओपनिंग बल्लेबाज काफ़ी है, सलामती बल्लेबाज काफ़ी अच्छा बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन पावर प्ले एक ऐसा मौका है जहाँ से आप डिफरेंस जो है रन का वो आप काट सकते हैं। उतनी तो दूसरा पावर प्ले जब वो लेंगे तो वो भी पहला गेम पालन तो वही होना चाहिए, पहले दो ओवर्स का पावर प्ले उनमें ज़्यादा से ज़्यादा रन बनाया जाए, भले दो विकेट का जुगाड़ कर लेंगे वो, लेकिन वो उन्होंने डिफरेंस हासिल कर लिया, उसके बाद वो संभल लेते, दस रन के करीब चलते रहते, फिर पावर थोड़ा डिफरेंस बढ़ जाएगा तो सेकंड पावर प्ले में वो डिफरेंस निकाल के फिनिश करने की कोशिश करना, ये उनका प्लान होगा। लेकिन सलामती बल्लेबाज के लिए तो बड़ी जिम्मेदारी हो जाएगी कौन से बॉलर आएंगे और उनको किस तरह से फेस करना है। और बड़े तेज बल्लेबाज है वो जानते हैं, लेकिन उनको पता है कि आज उन्होंने कुछ नहीं किया तो ये मौका दोबारा नहीं आएगा। आपके लिए कुछ करने का चांस है, लेकिन वो आखिरी मैच है। और नंबर थ्री के लिए भी अपना इज्जत बचाने का, रैंक पे रहने का, वो उनके जिम्मेदारी हो जाएगी। इसलिए वो जो भी लड़ेंगे वो आज समझते हैं कि आज हमको ये मौके बार बार नहीं मिलते हैं, ये आपको चांस मिल गया है कि आपके पास चेस कर रहे हैं, आपके पास मौका है, रन ज़्यादा है, लड़ना पड़ेगा। और मुसीबत में जो बैट्समैन खिल के आता है और रन बनाता है तो वो इतिहास बना देता है। लेकिन यहाँ पे किस चेंज, कुछ बैटिंग ऑर्डर्स के अंदर चेंज भी कर सकते हैं क्योंकि वो चेस कर रहे हैं, तो वो इंतज़ार है क्या नया गेम प्लान यहाँ पे मिलता है और मैच में किस तरह से आगे खेल चलेगा, थोड़ी देर में पता चल जाएगा। लेकिन सलामती बल्लेबाज अब पिच के ऊपर आए आ रहे हैं।
बहुत बड़ा चेंजेस हुआ है यहाँ पर। Adil Rashid बतौर ओपनर के रूप में आए हैं। तो निश्चित रूप से सोच यही है कि पहले ओवर से अटैकिंग आक्रामकता दिखाई देगी और 128 रनों के लक्ष्य का पीछा कर रही है। तो Fabian Allen और जो आए हैं Adil Rashid, वो पहली गेंद से पहले ओवर से ही अटैकिंग मोड में आपको दिखेंगे और बाउंड्रीज दिखने वाली है, छक्के चौकों की बारिश होने वाली है। आप जल्दी से जुड़ जाइए क्योंकि मैच में बहुत मजा आने वाला है। 127 रन बनाए हैं पहले बल्लेबाजी करते हुए सैम्प आर्मी ने। 128 रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी है यहाँ पर team Abu Dhabi. Fabian Allen है स्ट्राइक पर, छठा मैच खेल रहे हैं, 77 रन बनाए अभी तक, 160 का स्ट्राइक है। लेकिन आज अगर इस मुकाबले को जीतना है तो आंकड़ों में बदलाव करना पड़ेगा, बड़ी पारी खेलने की आवश्यकता है, स्ट्राइक रेट को लगभग 200 के पार पहुंचाना पड़ेगा, तभी जाकर के आप इस लक्ष्य को हासिल कर पाएंगे। और नॉन स्ट्राइक एंड पर बल्लेबाज हैं Adil Rashid, आठवां मुकाबला खेल रहे हैं, 19 रन अभी तक बनाए, 146 का स्ट्राइक रेट है। लेकिन आज बतौर ओपनर के रूप में आए हैं, आते हैं लगभग चौथे या पांचवें नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए उतरते हैं। टीम में इनका रोल बतौर गेंदबाज के रूप में है, लेकिन आज लगभग ओपनिंग करने के लिए उतरे हैं क्योंकि उनको पता है कि वो एक ऐसे बल्लेबाज हैं कम गेंदों में बहुत ताबड़तोड़ रन बना सकते हैं। पहली गेंद अच्छी गेंद थी इस बार, तीक्षणा गेंदबाजी की शुरुआत करते हुए गेंद जा रही है फाइन लेग के क्षेत्र में, पीछे फील्डर वहां पर पीछा कर रहे हैं गेंद का। एक रन आसानी के साथ भागकर पूरा किया, दूसरे रन के लिए पलटे हैं दोनों बल्लेबाज और जब तक थ्रो आएगा विकेट कीपर के हाथ में तब तक बल्लेबाज तेज गति से भागते हुए दो रन पूरे कर लेंगे।
राशिद को जब देखे पिछली मैच के अंदर उन्होंने फिनिशिंग करना था तो बहुत मेहनत किया था और वो सिर्फ थोड़े आखिरी ओवर में थोड़ा सा कम पड़ गया था और एक छक्का नहीं प्राप्त करे थे। उनके ऊपर से उनके कप्तान ने ये सोच लगा ली और उनको चांस दे दिया कि आप आगे जाके कुछ कीजिए ताकि पीछे से मेहनत नहीं करनी पड़े। वो गेंद को ओवर पिच देखा था, हल्के हाथों से टैप किया, जब तक फील्डर थ्रो करते अपना रन पूरा कर लिया और Team Abu Dhabi को स्कोर पहुंचा है तीन रन के ऊपर। एलन सिंगल के साथ खेल रहे, राशिद काफी तेज है लेकिन जब स्पिनर्स है तीक्ष्ण तो उनको संभाल के खेल लेंगे। उस नेक्स्ट ओवर के अंदर उनको बड़े बड़े शॉट लगाते हुए पता चल जाएगा हमें। लेकिन आज चेंज जो किया बड़ा इफेक्टिव है। अगर कोई भी कैप्टन है तो मैं इनके लिए ये तारीफ वाली बात समझूंगा कि इन्होंने बड़ा चेंज किया। जब गेंद मिडल स्टंप के प्रति स्टंप को कवर किया, कलाई के द्वारा गेंद को मोड़ दिया, डिस्टेंस थोड़ा मिला था, मिड विकेट के ऊपर गेंद चली गई थी। सही मिडलिंग होता है तो उनका जो फायदा है आने वाली गेंद के ऊपर पता चलता है। लेकिन फिलहाल स्कोर पहुंचा तीन रन के ऊपर, चार रन के ऊपर।
एक बार फिर से तीक्षणा स्पिनर्स के साथ शुरुआत करी है यहाँ पर सैम्प आर्मी ने। अच्छी गेंद थी इस बार, हल्के हाथों से कट किया ऑन साइड में, पीछे फील्डर तीस गज के दायरे में तैनात, उन्होंने गेंद को रोका, रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। काफी अच्छी यहाँ पर शुरुआत गेंदबाजी की तीक्षणा के द्वारा। यहाँ पर सिंगल डबल से कुछ होने वाला नहीं है, बड़े शॉट की आवश्यकता है, बड़े शॉट ढूंढने पड़ेंगे अगर 128 रनों के लक्ष्य का आप पीछा कर रहे हैं, 128 रनों को प्राप्त करना है तो।
नहीं, उनका ब्रह्मास्त्र स्पिनर्स है और स्पिनर्स को पहली ओवर में क्या कमाल करते हैं वो, और विकेट नहीं चटकाए उनके भी इंतजार में लगे रहते हैं। लेकिन नई गेंद है तो ये वाकई में थोड़ी स्विंग भी होती है और स्पिन भी मिल रहा है पिच से, वो देखने में लगे हुए हैं कि क्या इफेक्ट है बॉलर की। अगर उन उन्होंने इस अपना विकेट भी बचा लिया और संभल के खेल लिया तो ये भी एक बड़ा गेम प्लान हो जाएगा। चार रन के ऊपर स्कोर पहुंचा, आखिरी गेंद तीक्ष्णा की अंदर की तरफ आए थे, बैकफुट पे किए गए थे, कलाई के द्वारा गेंद को मोड़ दिया था। फाइन लेग के फील्डर जो सर्कल के उनके खड़े थे उनके पास गेंद चली गई थी। इस एक रन से संतुष्ट बल्लेबाज। पहली ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर है पांच रन, लेकिन अब तक कोई विकेट नहीं खोया है, ये बड़ी बात है क्योंकि ये स्पिनर्स ही ऐसे इफेक्टिव बॉलर होते हैं जो आपको तुरंत आउट कर देते हैं। और ये फ्लैट बॉलर जो आते हैं सीधे रफ्तार वाले, उनको तो लंबे लंबे छक्के मांगते हैं। बैट्समैन भी अपनी प्लस पॉइंट माइनस पॉइंट अपनी वीकनेस समझते हैं कि मुझे मेरा प्रहार जो स्पीड के ऊपर मेरा टाइमिंग है तो मुझे ये स्पिनर्स को निकाल देना चाहिए। और जब दूसरी ओवर लेके आएंगे रफ्तार वाले बॉलर तो उसके अंदर हम चार्ज होंगे, ऐसा प्लान यहाँ पे रहता है। लेकिन इस ओवर के बाद मैं तन्वी जी को बुलाना चाहूँगा। सुरीले आवाज़ का जादू आपके कानों तक थोड़ी देर में गूंजने वाला है, लेकिन फिलहाल नरेश भाई का आवाज़ भी सुरीला ही है तो हमको आगे बढ़ते जाएंगे। चार पाँच रन बन चुके हैं, दूसरा ओवर शुरू होने की तैयारी में है और वहाँ बहुत सारे प्रेक्षक अभी भी मैच के लिए आते जा रहे हैं। तो बड़ा नज़ारा बड़ा सुंदर होता है वहाँ पे देखने के लिए। अब रफ्तार वाले बॉलर को बुलाया, डी डी लेडी, बहुत अच्छे बॉलर है, ओवर पिच गेंद को बड़ा शॉट लगा दिया, एक्स्ट्रा कवर में कोई मौका ही नहीं और ये गेंद चार रन। हमारे को यही पता, हम सोच रहे थे और वही मिला यहाँ पे, और उनका गेम प्लान वही था कि रफ्तार वाले बॉलर आ जाएंगे, तो उन्होंने पहले स्पिनर्स को निकाल लिया और रफ्तार वाले जब बॉलर आए थे तो अपना बायां पैर आगे निकाला था, लाइन की पिच तक की पिच की लाइन तक गए थे, प्रहार किया था, लॉन्ग ऑफ और कवर के बीच में से निकाल दिया था, ग्राउंड के सहारे काफी तेज एक्स्ट्रा कवर ड्राइव, चार रन। स्कोर को
नौ रन इस चौके की मदद से पहुंच चुका है Abu Dhabi का स्कोर। इस बार कदमों का इस्तेमाल करके बाहर निकले, लेकिन गति में इस बार परिवर्तन देखने को मिला। धीमी गति से डाली हुई गेंद चले गई विकेट कीपर के दस्तानों में। डी लेडी गेंदबाजी करते हुए मौके मिले नहीं है इस बार गेंदबाजी में उनको, लेकिन देखना होगा कि क्या इस मुकाबले में अपनी गेंदबाजी से वो बल्लेबाजों को खामोश करेंगे। फिलहाल Fabian Allen और यहाँ पर Adil Rashid को रुक करके खेलना होगा और उसके साथ साथ हिटिंग भी करने की आवश्यकता है। 128 रनों के लक्ष्य का पीछा कर रही है आपकी टीम, तो यहाँ पर संभलने के लिए, सोचने के लिए और जमने के लिए कोई वक्त है नहीं, कोई गेंद नहीं है। ऐसी भी अच्छी गेंद थी इस बार, अंदर की ओर आ रही थी, हल्के हाथों से ऑन साइड में कट करके एक रन के लिए निकल पड़े दोनों बल्लेबाज और जब तक थ्रो आएगा आसानी के साथ रन पूरा कर लेंगे। इसको जा पहुंचा है दाही के अंकों में दस रन बिना किसी विकेट के नुकसान पर।
कोई ब्लाइंड आइटम नहीं करते, कोई प्री प्लान शॉट नहीं खेल रहे, एक शॉट लगाने के बाद अच्छी गेंद सिंगल लेके सामने चले जाते हैं। तो ये उनका बड़ा प्लानिंग है कि एंड तक खेलना है उनको और पहली पांच ओवर्स में बहुत सारे रन बनाना है। ये टेक्निक होता है लंबी खेलने का। ऑफ से बाहर जब गेंद को उठा दिया, कवर्स के ऊपर से जा रही है, पीछे फील्डर भाग रहे हैं, या आउटफील्ड थोड़ा कम दिखाई दिया और गेंद थोड़ी थोड़ी स्लो गई थी तो मौका मिला था, उन गेंद को फील्ड कर दिया, थ्रो कर दिया। इसके पहले बैट्समैन ने भाग के दो रन प्राप्त कर लिए। इस ओवर में एक चौका भी लग चुका है, दो रन भी आए, एक रन भी आए, तो सात रन आ चुके हैं। हालांकि गेंद उनके बल्ले से थोड़ी बाहर की ओर चली गई थी तो रफ्तार कम कम मिल गई, लेकिन गैप जरूर मिल गया क्योंकि उनके पास पावर प्ले है। और Adil Rashid बड़ा तेज पहला इनसाइड आउट काफी अच्छा खेल रहा है। देखना ये बॉलर ने रुक के गए थे, गेंद को उठा दिया, अब हवा में जरूर पावर प्ले का एडवांटेज था, लेकिन उल्टे मुंह भाग रहे थे अली और शानदार कैच कर लिया, राशिद आउट।
बहुत बड़ा झटका लगता हुआ Adil Rashid को यहाँ पर भेजा था ऊपर की बड़ी पारी खेल सके, जल्दी जल्दी रन बटोर सके, लेकिन Adil Rashid ने यहाँ पर विकेट गंवा दिया है। तारीफ करनी होगी गेंदबाज डिलेडी की, जिस प्रकार से उन्होंने गेंदबाजी करी है। लगातार ऑफ स्टंप पे खिला रहे थे और बाहर रख रहे थे, बल्लेबाज की बॉडी से दूर रख रहे थे, उसका फायदा मिला और वहां पर कोई गलती नहीं करी। मोइन अली ने आसान सा कैच लपका और वापस भेजा है Adil Rashid को। तीन रन बनाए अपनी पारी में, तीन गेंदों का सामना किया, वापस ड्रेसिंग रूम का रास्ता नापते हुए।
जब शॉर्ट गेंद थी तो उनका इरादा था मिड विकेट की ओर खेलने का, लेकिन मिड विकेट में जब अटेम्प्ट भी जरूर किया था, लेकिन गेंद थोड़ी बाउंस हुई थी तो अपने बल्ले से निकल चुकी थी, सीधे ऑफ क्षेत्र में चली गई थी और डिस्टेंस नहीं पाया। उनके नीचे अली खड़े थे और तुरंत उनको आसान सा कैच बना। ये मिस टाइम बोलते हैं, मिस, और गेंद जब मिस टाइम हो गई तो उनको ऑन क्षेत्र में नहीं गई, वो अपने बल्ले से ये कवर क्षेत्र में चली गई थी और वहाँ उनको आउट कर दिया गया। अब सराफ हुआ है, उनको कुछ करके बताना है तो ये आखिरी चांस होता है, ये आखिरी मैच है, तो आपको ये खेल आगे दिखाई देगा। और हमारे साथी कमेंटेटर को मैं यहाँ बुलाना चाहूँगा कि वो आगे का मैच का खुद काल बताएंगे। ये शॉर्ट गेंद को हुक करना चाहते थे, एक जोरदार अपील, शायद कुछ खतरा हो चुका है। अपील जोरदार पावरफुल है क्योंकि वो बाउंस मिला था, उनके सर के ऊपर से जा रही थी, एज लगा, एज लगा और नए बैट्समैन सर वो फिर एक बार नाकामयाब। पहली गेंद के ऊपर विकेट चटका। ये चौके की बात तो दूर रह गई, लेकिन विकेट का सिलसिला चालू हो गया। जब गेंद को शॉर्ट थी, स्टंप के ऊपर निर्धारित थी, बाउंस ज्यादा पाया था, हुक के लिए वो अपने अटेम्प्ट हो गए थे, लेकिन मिस टाइम हुआ और गेंद उनके ग्लोव से टच होके चली गई थी कीपर के पास और फिर नाकामयाब दो। अब देखो वो हैट्रिक पे आ चुके हैं। शराफू रन बनाने के बदले अब बॉलिंग अटैक चालू है, रन बनाना है लेकिन उसके लिए वक्त निकालना पड़ता है, गेंद को लाइन में पीछे आना पड़ता है, थोड़ा कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, फिर लंबे शॉट होते हैं। लेकिन यहाँ पहले ही लंबा शॉट खेलने की कोशिश में अपना विकेट खो दिया। अब दो विकेट बारह रन के ऊपर गिर चुके, दो ओवर की समाप्ति के बाद यहाँ दो में कम से कम बीस चाहिए, लेकिन ज़्यादा एक्सेलरेट करने में अपने विकेट गंवा दिए। अब नए बैट्समैन आए हैं और सामना करेंगे, तब तक आपके पास हमारे कमेंटेटर मैडम भी आ जाएंगे। प्लीज welcome Tanvi जी, जिसका आपका इंतजार कर रहे हैं सब।
Darwish Rasooli आए हैं यहाँ पर नए गेंदबाज के रूप में।
Sharafu जल्दी चले गए, उनको जरूरत थी यहाँ पर एक दो गेंदें संभल कर खेलने की, लेकिन बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया और अपना विकेट गंवाया वहां पर शराफू ने। इसी बीच रजा गेंदबाजी करते हुए ये गेंद को खेल दिया इसको लेग में, पीछे फील्डर बाउंड्री लाइन के अंदर है, लेकिन गेंद चली जाएगी सीमा रेखा बाउंड्री लाइन के ऊपर से छह रनों के लिए। Fabian Allen के बल्ले से लगता हुआ ये शानदार छक्का अपनी पारी की ओर से पहली गेंद को पहुंचाया बाउंड्री लाइन के बाहर। स्कोर जा पहुंचा है छक्के की मदद से 18 रन। क्या शानदार छक्का लगाया है, पैरों पे गेंद थी, उसको पूरी तरीके से गति का इस्तेमाल किया और गेंद को डिपॉजिट किया दर्शकों के अंदर। ए रजा अपने इस फील्ड का पहला ओवर, रजा का स्वागत किया छक्के के साथ। अगली गेंद एक बार फिर से बल्ला छूटा से जरूर है, पीछे फील्डर नीचे फील्डर और यहाँ पर एक और विकेट का पतन होता हुआ वापस जाना पड़ेगा एलन को। बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया था, मिस टाइमिंग हुई, एक हाथ से इतनी ताकत पावर जनरेट हुआ नहीं और वहां पर बैकवर्ड पॉइंट में खड़े थे फील्डर, उन्होंने आसान सा कैच लपका और वापस Fabian Allen को जाना पड़ेगा ड्रेसिंग रूम में। पूरी तरीके से पकड़ इस पर बना रखी है यहां पर सैम्प आर्मी के गेंदबाजों ने। लगातार तीन विकेट चटका लिए हैं और 18 पे तीसरा विकेट भी यहां पर गंवा चुका है Abu Dhabi.
बिल्कुल, इसी के साथ सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है हमारी चैनल पर। अगर आपने लाइक नहीं किया है तो एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। और यहाँ पर दो दशमलव एक ओवर में अट्ठारह रन Abu Dhabi ने बनाए हैं और बहुत ही किफ़ायती दो विकेट भी गंवाए हैं। तो देखते हैं यहाँ पर आगे हमें Abu Dhabi का किस तरह का परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पर स्ट्राइक पर है एक बार।
नए बल्लेबाज का क्रीज पर आगमन होता हुआ रसूली का साथ देने के लिए कौन पहुंचा है बीच मैदान में देखना होगा। Fabian Allen के ऊपर जिम्मेदारी थी, लेकिन उन्होंने भी अपना विकेट गंवा दिया है, अपनी टीम का साथ छोड़ दिया है। एक बार फिर से राजा चले राइट ओवर the wicket, अच्छी गेंद थी, इस बार डिफेंडिंग शॉट खेला है, सुरक्षात्मक तरीके से बैक टू बॉलर किया, रन की किसी भी संभावना को खत्म किया, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। स्कोर अभी भी वहीं पर रुका हुआ 18 पे तीन, दो दशमलव दो ओवर के बाद। देखना होगा कि क्या सोच रहती है, क्या प्लानिंग रहती है। अब यहां से रुकेंगे तो फिर झुकेंगे, रुकना नहीं है, बड़े शॉट्स और बड़ी बाउंड्रीज ढूंढना पड़ेगा। 128 रनों के लक्ष्य का पीछा करती हुई यहां पर Team Abu Dhabi. ये गेंदबाज के बगल से निकालने का प्रयास जरूर किया था, लेकिन मिड ऑन के फील्डर के पास जाएगी गेंद, रन नहीं मिलेगा एक भी।
काफी अच्छी यहाँ पर बट आए हैं नए बल्लेबाज के रूप में क्रीज पर। दोनों बल्लेबाज नए हैं, दोनों का अभी तक खाता खुला नहीं है और Team Abu Dhabi के तीन विकेट चले गए हैं यहाँ पर। देखना होगा किस प्रकार से अब यहाँ से दोनों बल्लेबाज शुरुआत करते हैं, एक नई शुरुआत दिलाएंगे अपनी टीम को या फिर कहानी वही पुरानी आपको देखने को मिलेगी। रजा एक बार फिर से राइट ओवर the wicket सामने, बट अच्छी गेंद थी इस बार, बिल्कुल यॉर्कर लाइन पे डाली हुई गेंद, स्क्वायर लेग में कलाइयों का इस्तेमाल करके खेलने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन चूके गेंद और बल्ले का कोई संपर्क नहीं।
बिल्कुल रजा की ये ओवर बहुत ही किफ़ायती साबित होती हुई। पहली गेंद पर भले, भले ही उन्होंने छक्का लग, लगाने का मौका दिया था, लेकिन दूसरी गेंद पर बहुत ही किफ़ायती विकेट ले लिया था और यहाँ पर लगातार तीन गेंदें डॉट ले लिए उन्होंने और स्कोर रुका हुआ एक बार फिर से 18 रन तीन विकेट के नुकसान पर 2.5 ओवर में।
एक बार फिर से राजा अपने ओवर की आखिरी गेंद डालेंगे, राइट ओवर the wicket गेंदबाजी करते हुए सामने है बट, और देखते हैं क्या परिणाम देखने को मिलती हुई। अच्छी गेंद थी इस बार, बैक टू बॉलर किया और यहाँ पर ओवर की हुई समाप्ति। तीन ओवर के खेल के बाद छह के औसत से रन बन रहे हैं अठारह और तीन विकेट गंवा चुकी है यहाँ पर Team Abu Dhabi. पूरी तरीके से बैकफुट पर चली गई है। दोनों बल्लेबाज नए हैं, एक भी बल्लेबाज ने खाता खुला नहीं है और चार गेंदों का सामना किया है बट ने, लेकिन एक भी गेंद ढंग से बल्ले पे आई नहीं है। दबाव निश्चित रूप से बल्लेबाजों पर दिखाई देने को मिलता हुआ। तीन ओवर आपके जल्दी से चले गए, तीन विकेट आपके जल्दी से चले गए, फिर यहाँ से मुश्किल सफर जरूर है Team Abu Dhabi से, यहाँ से वापसी करना बहुत मुश्किल। गेंदबाजों का कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ जाएगा और इस दबाव में एक बड़ी पारी खेलना बहुत मुश्किल मुझे लग रहा है। एक अच्छी पार्टनरशिप की ज़रूरत है, अच्छी पार्टनरशिप की आवश्यकता है और बड़ी पार्टनरशिप की आवश्यकता है। डी लेडी आए हैं अपने स्पेल का दूसरा ओवर डालने के लिए, पारी का चौथा ओवर लेकर के आए हैं। क्या शानदार ओवर डाला था पिछला वाला, सात रन खर्च किए थे और दो सफलता प्राप्त की, यानी कि पांचवी और छठी गेंद पे विकेट मिला था। तो अगर इस गेंद पे विकेट निकालते हैं तो उनको हैट्रिक मिल जाएगी, ये उनके लिए हैट्रिक गेंद है। देखना होगा क्या हैट्रिक ले पाने में सफल हो पाएंगे और एक नया रिकॉर्ड अपने नाम करेंगे। D lady right arm over the wicket, सामने बल्लेबाज रसूली तैयार उनका सामना करने के लिए। अच्छी गेंद थी इस बार, गेंद को धकेल दिया है ऑन साइड में, पीछे फील्डर वहां पर तैनात है, देखना होगा। जी नहीं, थोड़ा सा यहाँ पर कम्युनिकेशन में गैप देखने को मिलता हुआ, तालमेल इतनी अच्छी दिखाई पड़ नहीं रही है दोनों बल्लेबाजों के बीच में।
बिल्कुल सिंगल के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 19 रन तीन विकेट के नुकसान पर 3.1 ओवर में और यहाँ पर बट आ चुके हैं स्ट्राइक पर और डी लेडी जो है यहाँ पे बहुत ही अच्छा आ, मैच यहाँ पर गेंदबाजी करते हुए अपनी दूसरी गेंद लेकर चले, right arm over the wicket जाते हुए भले ही हैट्रिक गेंद पर विकेट नहीं मिला, लेकिन यहाँ पर ये ओवर की दूसरी गेंद पर बहुत ही शानदार विकेट मिलती हुई और बट को कर दिया है आउट। अभी तक उन्होंने कोई भी रन नहीं बनाया था और ये ओवर भी बहुत ही किफ़ायती साबित होती हुई Abu Dhabi को यहाँ पर पूरी तरह से बैकफुट पर धकेल दिया है और यहाँ पर स्कोर रुका हुआ 19 रन चार विकेट के नुकसान पर तीन दशमलव दो ओवर में। बहुत ही अच्छा मैच यहाँ पर बना हुआ, मैच में रोमांच बना हुआ। लेकिन आप हमारे साथ बने रहिए, जल्दी से जुड़ जाइए हमारे साथ हमारी चैनल पर। अगर आपने लाइक नहीं किया है तो एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। Amad Butt जो है वो आए थे, पांच गेंदों का सामना किया था लेकिन एक भी रन लेने में कामयाब नहीं हुए थे। और यहाँ पर बहुत ही शानदार ये मैच में फर्स्ट टाइम I think दी ये जो है बल्लेबाज दी लेडी वो बॉलिंग करते हुए नजर आ रहे थे। तो देखते हैं यहाँ पर
बिल्कुल बहुत ही शानदार गेंदबाजी उनके द्वारा देखने को मिली है। तीन विकेट चटका चुके हैं, अभी भी चार गेंदे उनके स्पेल की बाकी है। देखना होगा कि अब क्या एक और विकेट चटका पाएंगे। नए बल्लेबाज का क्रीज पर आगमन होता हुआ Abid Ali आए हैं, राइट हैंडेड बैट्समैन। देखते हैं कि किस प्रकार से वहां यहाँ एक अच्छी पार्टनरशिप दिखाते हैं रसूली के साथ में। डिलीडी चले अगली गेंद लेकर के, अच्छी गेंद थी, यहाँ पर डिफेंडिंग शॉट खेला है, मिड ऑन में जाएगी, पीछे फील्डर वहां पर तैनात है, उन्होंने गेंद को रोका, फील्ड किया। मौका था बल्लेबाज के पास एक रन चुराने का। सिंगल की मदद से स्कोर जा पहुंचा है Team Abu Dhabi का 20 रन चार विकेट गंवाने के पश्चात पूरी तरीके से बैकफुट पर चली गई है। गेंदबाजों का सिकंजा लगातार कसा हुआ इस मुकाबले में, जिस प्रकार से शुरुआत से ही पहली गेंद से पहले ओवर से दबदबा कायम था, वही यहाँ पर सभी गेंदबाज गेंदबाजी करते हुए डी लेडी हो, ठीकसाना हो, इसी बीच अगली गेंद राइट हम ओवर the wicket, सामने रसूली, इस बार गेंदबाज के सर के ऊपर से गेंद जा रही है, down the ground on the right straight drive, चार रनों के लिए रसूली के बल्ले से लगता हुआ ये शानदार चौका। काफी देर से यहाँ पर बाउंड्रीज का सूखा चल रहा था, उसको खत्म किया रसूली ने इस चौके की मदद से।
बिल्कुल चार रन जुड़ने के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 24 रन चार विकेट के नुकसान पर तीन दशमलव चार ओवर में और रसूल इसके साथ स्ट्राइक रखेंगे अपने पास। दो गेंदों में पांच रन यहाँ पर उन्होंने बनाए और यहाँ पर दोनों ही नए बल्लेबाज है, तो देखते हैं यहाँ पर कामयाब होते हैं यानी सेट होने के लिए बहुत ही बाहर की तरफ गेंद आई थी और यहाँ पर वाइड का इशारा करते हुए अंपायर और वाइड का एक अतिरिक्त रन जुड़ता हुआ Abu Dhabi के खाते में स्कोर पहुंचा 25 रन चार विकेट के नुकसान पर। देखते हैं यहाँ पर दी लेडी की ये ओवर में बाउंड्री देखने को मिलती है या नहीं, या एक और विकेट देखने को मिल सकती है। बहुत ही शानदार गेंदबाजी करते हुए सिर्फ चौदह रन दिए हैं और किफ़ायती तीन विकेट लेने में भी कामयाब हुए हैं। तो देखते हैं एक बार
एक बार फिर से लेडी चले राइट ओवर the wicket गेंदबाजी करते हुए पॉइंट और यहाँ पर कवर्स के बीच में फॉरवर्ड पॉइंट में गेंद जा रही है, डीप फॉरवर्ड सीमा रेखा बाउंड्री लाइन के बाहर, फील्डर की पहुंच से काफी दूर, पावर पल्ला चल रहा है, उसका पूरा मिलेगा फायदा और गेंद चली जाएगी सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए। रसूली के बल्ले से एक और बाउंड्रीज मिलती हुई Team Abu Dhabi को।
बिल्कुल शानदार चौके के साथ स्कोर बढ़ता हुआ Abu Dhabi का 29 रन चार विकेट के नुकसान पर 3.5 ओवर में। और रसूली एक बार फिर से यहाँ पर बहुत ही अच्छी शुरुआत करने की कोशिश करते हुए तीन गेंदों में नौ रन के साथ होंगे एक बार फिर से स्ट्राइक पर। और ये ओवर की लास्ट गेंद यहाँ पर डाली थी, बल्लेबाज को बीट करने की कोशिश जरूर की थी, यहाँ पर लंबा शॉट लगाने की कोशिश की थी, लेकिन गेंद जाती हुई विकेट कीपर के दस्तानों में ये गेंद पर कोई रन नहीं मिलेगा। और इसी के साथ चौथी ओवर की समाप्ति हो चुकी है और स्कोर हुआ है यहाँ पर उनतीस रन चार विकेट के नुकसान पर। अबीद अली अबीद ने किया है यहाँ पर एक गेंद में एक रन और रसूली ने किए हैं चार गेंद में नौ रन।
बिल्कुल काफी अच्छी यहाँ पर गेंदबाजी चलती हुई, लेकिन इस प्रकार से कुछ होने वाला नहीं है बल्लेबाजों के लिए। बड़े शॉट्स, बड़ी पारियां खेलनी पड़ेगी तभी जाकर के एक पार्टनरशिप बनेगी और पार्टनरशिप बनेगी तभी जाकर के 128 रनों की नामुमकिन से लक्ष्य को प्राप्त हो, हो पाएगा। लेकिन फिलहाल तो नजर आ नहीं रहा, नहीं रहा है। काफी मुश्किल सफर मुझे लगता है। यहाँ से बहुत सारे फैंस हमारे साथ जुड़े हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि आज इस टीम में कौन सी, इस मुकाबले में कौन सी टीम विजय होने वाली है। इस बार फॉरवर्ड पॉइंट में गेंद को धकेल दिया, पीछे फील्डर काफी दूर है, लेकिन बहुत ही शानदार फील्डिंग वहां पर देखने को मिलती हुई। तेज गति से आया, चित्ते की तरह लपटे और गेंद को बाउंड्री लाइन के अंदर रोका, लेकिन नहीं रोक पाए दोनों बल्लेबाजों को एक रन चुराने से। बहुत सारे दोस्त हमारे साथ जुड़े हैं जिन्होंने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि बहुत मजा आने वाला है इस मुकाबले में। चौका छक्कों की बारिश होने वाली है। इसी बीच अगली गेंद, इस बार कवर में गेंद को धकेल दिया है, डीप एक्स्ट्रा कवर की जानी गेंद जा रही है, वहां पर लॉन्ग ऑफ का फील्डर आएगा, बाउंड्री लाइन के अंदर गेंद को रोकेगा। मौका है बल्लेबाजों के पास केवल एक रन चुराने का। सिंगल की मदद से Abu Dhabi का स्कोर जा पहुंचा इकतीस रन, चार विकेट के नुकसान पर। चार दशमलव दो ओवर खत्म हो चुके हैं। अभी भी इस ओवर की चार गेंदें डाली जानी शेष है और पाइनियर पाइनार गेंदबाजी कर रहे हैं। स्पेल का दूसरा पहला ओवर डाल रहे हैं, दो गेंदें डाल चुके हैं अभी तक इस ओवर में। देखना होगा, लेग बिफोर की अपील हुई है, शानदार अपील और एम्पायर ने यहाँ पर आउट का डिसीजन दे दिया है। तो इस प्रकार से Team Abu Dhabi की नैया पूरी तरीके से यहाँ पर डूबती हुई नजर आ रही है और इकतीस पे पांचवें विकेट का भी पतन होता हुआ शानदार जानदार जबरदस्त गेंदबाजी होती हुई। जो भी गेंदबाज आया उसने विकेट चटकाया, अपनी टीम को जीत के लिए एक और कदम आगे बढ़ाया, लेकिन यहां पर पीछे जाती हुई लगातार Team Abu Dhabi इस मुकाबले में मात्र दो रन बना करके वापस ड्रेसिंग रूम में जाएंगे Abid Ali और पांचवें विकेट का पतन होता हुआ Team Abu Dhabi का।
बिल्कुल बहुत ही बढ़िया यहाँ पर शानदार परफॉर्मेंस सैम्प आर्मी की ओर से हमें देखने को मिल रहा है और Abu Dhabi टीम को यहाँ कोई भी मौका नहीं है जीत की ओर आगे बढ़ने का। तो देखते हैं पांचवी विकेट भी उनकी जा चुके हैं, इकतीस रन सिर्फ बने हैं और यहाँ पर अट्टा आ चुके हैं।
Kamran Atta आए हैं यहाँ पर, सातवां मैच है उनका, सिर्फ दो रन बनाए। एक बार फिर से यहाँ पर मौका है उनके साथ एक अच्छी पारी खेलने का। तो देखते हैं यहाँ पर फाइनर जो है वो आए हैं अपनी ये ओवर लेकर, एक शानदार विकेट उन्होंने चटकाया है। तो देखते हैं यहाँ पर ये पांचवी ओवर गेंद पर विकेट मिलती है या नहीं। इकतीस पर रुका हुआ स्कोर, एक बार फिर से left arm over the wicket जाते हुए ऑफ स्टंप पर गेंद आई थी और गेंद को धकेल दिया था पॉइंट के क्षेत्र में और ये गेंद पर कोई रन नहीं मिलेगा। रन लेने की कोशिश ज़रूर की थी लेकिन तीस गज के दायरे में जो फील्डर है वहाँ पर ही फील्ड हो चुकी है गेंद और गेंद वापस आए तब तक बिल्कुल एक और विकेट का पतन होता हुआ रन आउट के रूप में यहाँ पर अंपायर चेक ज़रूर कर रहे थे और यहाँ पर लंबा शॉट लगाने की कोशिश ज़रूर की थी, अपनी क्रीज से बाहर निकल चुके थे और यही गलती उन्होंने की और गलती का भुगतान भी करना पड़ेगा और जाना पड़ेगा वापस रेस्ट रूम में। अभी अभी आए थे, कोई भी रन बनाने का मौका नहीं मिला था। Abu Dhabi की टीम यहाँ पर बहुत ही खराब परिस्थिति में नजर आती हुई, इकतीस रन सिर्फ बनाए हैं छः गेंदों में, छः विकेट में, चार पा-, चार दशमलव पाँच ओवर में। और यहाँ पर बहुत ही अच्छी ये ओवर साबित होती हुई सैम्प आर्मी के लिए। तो देखते हैं आगे और विकेट देखने को मिलती है या नहीं, यहाँ से Abu Dhabi वापस कम बैक कर पाएगी या नहीं, ये भी ज़रूर देखना होगा। लेकिन आप हमारे साथ जुड़े रहिए हमारी चैनल पर। अगर आपने लाइक नहीं किया है तो एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। और आंद्रे टाई आ चुके हैं यहाँ, गेंदबाजी में शानदार परफॉर्मेंस उनका हमने देखा है, लेकिन देखते हैं बल्लेबाजी में किस तरह का परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। नौ मैचें खेली है, सिर्फ सात रन बनाए हैं और आगे और रन बनाने में कामयाब होते हैं या नहीं।
बिल्कुल यहाँ पर पूरी तरीके से बैकफुट पर चली गई है Team Abu Dhabi. Adil Rashid ने आए थे, पारी की शुरुआत करी थी, लेकिन जिस काम के लिए उनको भेजा गया था वो काम वो करके गए नहीं और उसके बाद तो विकेटों की लाइन लग गई, एक के बाद एक एक, एक विकेट गिरते चले गए और पूरी टीम ताश के पत्तों की तरह ढह गई। इकतीस पे छः और Abu Dhabi यहाँ से पूरी तरीके से बैकफुट पर। गेंदबाजों ने क्या शानदार गेंदबाजी की है, एक से बढ़कर एक सभी गेंदबाजों ने जिसको भी मौका मिला उसने विकेट चटकाया और पूरी तरीके से अपनी टीम को मजबूती दिलाई इस मुकाबले में। देखते हैं कि अब यहाँ से कितना और करीब जाता है ये मैच, ये दोनों बल्लेबाज कितना और करीब ले जाते हैं इस मुकाबले को। गेंदबाज तैयार एक बार फिर से गेंदबाजी करने के लिए, दाऊद आए हैं गेंदबाजी करने के लिए और रसूली करेंगे उनका सामना। रसूली हालांकि फिर भी पांच गेंदें खेली है, दस रनों का उन्होंने योगदान दिया है। देखते हैं कि कितनी बड़ी पारी देखने को मिलेगी। ऑन साइड में कट कर दिया था, पॉइंट की जानी गेंद गई है, तीस गज के दायरे में गेंद, फील्डर ने गेंद को रोका, फील्ड किया, रन नहीं मिलेगा इस गेंद पे। और अब रसूली मुझे लगता है स्ट्राइक लगातार अपने पास रखेंगे, क्योंकि उनको पता है सामने वाले बल्लेबाज इतने एक्सपीरियंस है नहीं, जो भी करना है उनको अपने बल्ले से ही करना है। जितने भी रन बटोरने हैं, जितना भी इस मैच को क्लोज ले जाना है, सारी जिम्मेदारी यहाँ पर रसूली के कंधों पर आ चुकी है।
तो देखते हैं कि रसूली अपने बल्ले से आज कितने रन बटोरते हैं और इस मैच को कहां तक ले जा करके खत्म करते हैं। दाऊद एक बार फिर से चले right arm over the wicket, दो फुल टॉस और यहाँ पर जिसको भी गेंद थमाई आज उन्होंने अपना काम करके दिखाया। दाऊद का पीछे रहने वाले थे। स्पेल के पहले ही ओवर की दूसरी गेंद पर रसूली को किया है चलता और Abu Dhabi को लगा है सातवां झटका। दाऊद को मिली है पहली सफलता।
बिल्कुल यहाँ पर एक और विकेट का पतन होता हुआ रसोली के रूप में उनको जाना पड़ेगा वापस पेवेलियन की ओर और, और यहाँ पर पूरी उम्मीद उनके साथ टिकी हुई थी Abu Dhabi की टीम की और यहाँ से वापसी करना बहुत ही मुश्किल नज़र आता हुआ Abu Dhabi टीम के लिए। और स्कोर रुका हुआ इकतीस रन के साथ सात विकेट के नुकसान पर पाँच दशमलव दो ओवर में और क्लीन बोल्ड कर दिया है यहाँ पर रसूली को। तो देखते हैं यहाँ पर कौन से गेंदबा बल्लेबाज आएंगे और Abu Dhabi की टीम को आगे बढ़ाने में अपना योगदान देने वाले हैं। लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि Abu Dhabi की टीम अभी कम बैक कर पाएगी या नहीं, ये तो देखते हैं, वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन इसी के साथ पाँच दशमलव दो ओवर में Abu Dhabi का स्कोर पहुंचा इकतीस रन सात विकेट के नुकसान पर और इसी ओवर पर सैम्प आर्मी का स्कोर था सत्तावन रन एक विकेट के नुकसान पर। तो यहाँ पर जो डिफरेंस दोनों ही टीम का जो स्कोर बना था बहुत ही ज़्यादा है। तो आ चुके हैं David Payne और यहाँ पर देखते हैं वो किस तरह का किस तरह की बल्लेबाजी करने में कामयाब होते हैं।
बिल्कुल, और जिस प्रकार से गेंदबाजी हुई है पूरी तरीके से चारों खाने चित्त करके रख दिया है। पहने गेंदबाजी करने के लिए, बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं। फिलहाल मिड विकेट में गेंद को धकेल दिया है, वहां पर सिंगल की मदद से पहने का खाता जरूर खुला है, लेकिन Abu Dhabi का खाता खुलने वाला है नहीं। बत्तीस पे गिरा है सातवां विकेट। दाऊद ने भी दिला दी अपनी टीम को सफलता। देखना होगा कि अब यहाँ से क्या शानदार गेंदबाजी, हवा में फ्लाइट करवाया, बिल्कुल सटीक लाइन और लेंथ पर लेग स्टंप पे जाके लगी गेंद और वापस गए थे रसूली क्लीन बॉल होकर के। अगली गेंद दाऊद चले, तीन गेंदें डाली है, एक सफलता मिली और एक रन भी दिया है, लेकिन काफी नपी तुली, काफी किफायती गेंदबाजी। एक बार फिर से right arm over the wicket, सामने एंट्री ट्राई है, गति में परिवर्तन किया, गति से चौंकाया और गेंद ऑफ स्टंप से थोड़ी सी बाहर रखाया। बाकी का काम पूरा किया विकेट कीपर ने, रन नहीं मिलेगा। चार गेंदें डाली जा चुकी है, मात्र एक रन मिला है और एक सफलता।
बिल्कुल बहुत ही बढ़िया यहाँ पर सैम्प आर्मी का परफॉर्मेंस, गेंदबाजी में भी बल्लेबाजी में बहुत ही शानदार, उन्होंने एक सम्मानजनक स्कोर बनाया था 127 का और Abu Dhabi को जीतने के लिए चाहिए 128 रन। लेकिन यहाँ पर इस परिस्थिति में बहुत ही मुश्किल नज़र आता हुआ Abu Dhabi टीम के लिए बत्तीस रन पर पहुंच चुकी है सात विकेट के नुकसान पर पाँच दशमलव चार ओवर में। और ये एक और किफ़ायती ओवर जुड़ती हुई सैम्प आर्मी की ओर से और देखते हैं ये ओवर में रन मिलेगा या नहीं, ये ज़रूर देखना होगा। दो डॉट गेंदें यहाँ पर डाली गई है और स्कोर रुका हुआ बत्तीस रन के साथ सात विकेट के नुकसान पर पाँच दशमलव पाँच ओवर में।
इसके बाद एक मात्र एक मैच बचा है इस मुकाबले का, इस सीरीज का, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा है कि ये सेकंड लास्ट मैच ये है, क्योंकि <clears throat> बिल्कुल वन साइडेड मैच। सातवां विकेट गिरा था, उसके बाद फिर मैच फंस गया है। पांच गेंदें डाली जा चुकी है इस ओवर की, लेकिन मात्र रन मिला है एक। दाऊद एक बार फिर से गेंदबाजी करते हुए right arm over the wicket, एक बार फिर से कहानी वही पुरानी, ऑफ स्टंप के बाहर और बाकी का काम पूरा किया विकेट कीपर ने। विकेट कीपर और गेंदबाज के बीच में चल रहा है cricket, बल्लेबाज केवल वहां पर मोहरा बनकर के खड़े हैं, रन नहीं आ रहे हैं। बत्तीस रन बने हैं, छत्तीस गेंदें डाली जा चुकी है और चौबीस गेंदें बची है। देखना होगा कि क्या ऑल आउट होगी Abu Dhabi या फिर यहाँ पर अपनी कुछ बची खुशी साख बचा पाएंगे ये दोनों बल्लेबाज।
बिल्कुल ये ज़रूर देखना होगा। छः ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंच चुका है बत्तीस रन सात विकेट के नुकसान पर। करंट रन रेट यहाँ पर पाँच दशमलव तैंतीस का है और रिक्वायर्ड है चौबीस चौबीस का। तो देखते हैं यहाँ पर पॉसिबल तो नहीं लग रहा, लेकिन Abu Dhabi के लिए यहाँ पर किस तरह का मैच फिनिश होता हुआ नज़र आएगा और नेक्स्ट गेंदबाज कौन आने वाले सातवीं ओवर लेकर, और यहाँ पर पाइने और टाई जो है पार्टनरशिप बना पाएंगे या नहीं ये भी ज़रूर देखना होगा। चार ओवर बची है, चौबीस गेंदें बची है, छियानवे रन की ज़रूरत है।
बिल्कुल पिनार आए हैं नए गेंदबाजी की वहां पर जिम्मेदारी संभालते हुए, लेकिन यहाँ पर अब कुछ बचा नहीं है Team Abu Dhabi के लिए। एक सौ अट्ठाईस रनों के लक्ष्य का पीछा करने के लिए उतरी थी और शुरुआत बहुत खराब रही थी। Adil Rashid को भेजा था जरूर ऊपर, लेकिन उन्होंने भी अपनी टीम के लिए कुछ खास किया नहीं था। ये देखिए ऑफ स्टंप से काफी बाहर जाती हुई गेंद और विकेट कीपर के दस्तानों में कोई रन नहीं। बाईस गेंदे, पचानवे रनों की आवश्यकता इस मुकाबले को जीतने के लिए। अपने स्पेल का दूसरा पारी का सातवां ओवर डाल रहे हैं पिनार। देखते हैं अच्छी गेंद इस बार स्क्वायर लेग में गेंद को धकेल दिया, पीछे वहां पर फील्डर है। पहला रन तेजी के साथ भागकर पूरा किया, दूसरे रन के लिए पलटे दोनों बल्लेबाज। जब तक थ्रो आएगा तब तक बल्लेबाजों के पास मौका था दो रन पूरा करने का।
बिल्कुल दो रन जुड़ने के साथ स्कोर बढ़ता हुआ पैंतीस रन सात विकेट के नुकसान पर छः दशमलव तीन ओवर में। और यहाँ पर जो पिनारे शानदार गेंदबाजी करते हुए विकेट लेने की तलाश में लगातार बल्लेबाज को बीट करते हुए नजर आ रहे, एक विकेट लेने में कामयाब हो चुके थे। देखते हैं यहाँ पर एक और विकेट मिलता है या नहीं। और यहाँ पर दबाव में नजर आते हुए Abu Dhabi के जो बल्लेबाज हैं वो यहाँ पर रन बनाने में कामयाब होंगे या नहीं। इक्कीस गेंदें बची है, तिरानवे रन की ज़रूरत है। एक बार फिर से चले left arm over the wicket जाते हुए गेंद को हवा में लॉफ्ट कर दिया था। देखते हैं डिस्टेंस मिलेगा या नहीं। और हाँ बिल्कुल यहाँ पर गेंद जाती हुई लॉन्ग ऑन के क्षेत्र में और देकर जाएगी पूरे छः रन। और छः रन जुड़ने के साथ स्कोर बढ़ता हुआ इकतालीस रन सात विकेट के नुकसान पर। आंद्रे टाई के बल्ले से लगता हुआ ये शानदार छक्का और स्कोर पहुंचा दिया है इकतालीस रन।
बिल्कुल बढ़िया शॉट खेला जरूर था, लेकिन अब यहाँ से इस शॉट से कुछ भी नहीं होने वाला है। बहुत पीछे चली गई है, बहुत पीछे चली गई है, जहां से वापसी होना बहुत मुश्किल है Team Abu Dhabi के लिए। इकतालीस पे सात, छह दशमलव चार ओवर के बाद पिनार अपने स्पेल का दूसरा ओवर डाल रहे हैं और पारी का सातवां ओवर डाल रहे हैं। आखिरी गेंद डालेंगे इस ओवर की। एक छक्का जरूर लगा है वहां पर टाई के बल्ले से, लेकिन वो मात्र दर्शकों के मनोरंजन के लिए। वहां पर सूर्य अस्तांचल की ओर बढ़ता हुआ, लेकिन यहाँ पर सूर्य अस्तांचल की ओर बढ़ रहा है Team Abu Dhabi का भी।
बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पर एक और रन लिया गया है ये गेंद पर और सिंगल के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 43 रन सात विकेट के नुकसान पर। और इसी के साथ सातवीं ओवर की समाप्ति होती है और सातवीं ओवर थोड़ी सी अच्छी साबित होती हुई 11 रन मिले हैं ये ओवर में। तो देखते हैं आठवीं ओवर लेकर कौन से गेंदबाज आएंगे। और यहाँ पर रन तो 18 गेंदें बची है, पिचासी रन की ज़रूरत है। नामुमकिन लग रहा है यहाँ पर ये जो स्कोर बनाना है। तो देखते हैं Abu Dhabi के जो बल्लेबाज है यहाँ पर उनके बल्ले से हमें बाउंड्री देखने को मिलती है या नहीं, या विकेट देखने को मिलेगी नेक्स्ट ओवर में।
बिल्कुल काफी मुश्किल लक्ष्य था। जैसे मैदान में उतरी थी वहीं से दबाव शुरू हो गया था। यहाँ पर Team Abu Dhabi पे 128 रनों के लक्ष्य का पीछा करना 10 ओवर में बहुत ही मुश्किल होता है। अब <clears throat> देखते हैं कि दाऊद किस प्रकार से गेंदबाजी कर रहे हैं। पहला गेंद हवा में है, डीप मिड विकेट के जानी गेंद जा रही है, लेकिन फील्डर मौजूद, तो पीछे फील्डर नीचे फील्डर, पकड़ा कैच और दिया है झटका आठवां। एक और विकेट का पतन होता हुआ, क्या यहाँ पर Team Abu Dhabi को ऑल आउट होना पड़ेगा? 10 ओवर के मैच में भी अगर आप ऑल आउट हो जाएंगे तो फिर क्या cricket देखने को मिलेगा। एक और विकेट का पतन हुआ है और दाऊद ने यहाँ पर चट एक और विकेट अपने टीम के नाम किया है, अपने नाम किया है।
बिल्कुल यहाँ पर एक और विकेट जुड़ती हुई Abu Dhabi के स्कोर के साथ और स्कोर रुका हुआ है 43 रन आठ विकेट के नुकसान पर सात दशमलव एक ओवर में यहाँ पर सैम्प आर्मी की ओर से शानदार गेंदबाजी में परफॉर्मेंस दिखता हुआ। और देखते हैं यहाँ पर और विकेट देखने को मिलती है या नहीं, या स्कोर आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा। पूरा तो नहीं होगा, सत्रह गेंदें बची है, पिचासी रन की ज़रूरत है। तो यहाँ पर पूरी तरह से Abu Dhabi की टीम बैक फुट पर धकेल दिया है सैम्प आर्मी के गेंदबाजों ने। तो दाऊद एक बार फिर से आए, बहुत ही शानदार ओवर लास्ट उनका हमने देखा था, सिर्फ एक रन दिया था और दो किफ़ायती विकेट लेने में कामयाब हो चुके थे। तो देखते हैं और एक विकेट लेने में कामयाब होंगे या नहीं। हेडजोग्लू आए हैं यहाँ पर नए बल्लेबाज के तौर पर, गेंदबाजी में शानदार तरह तरीके का परफॉर्मेंस उनका हमने देखा है, बहुत ही शानदार गेंदबाजी करते हैं, एक अलग तरीके से करते हैं। तो देखते हैं बल्लेबाजी में आज कमाल करते हैं या नहीं अपनी टीम के लिए। स्कोर रुका हुआ तियालीस रन आठ विकेट के नुकसान पर, स्ट्राइक पर है हेडजोग्लू। यहाँ पर थोड़ी एक्सरसाइज वगैरह करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन देखते हैं यहाँ ये एक्सरसाइज उनको काम आएगी या नहीं।
बिल्कुल Peter Hatzoglou रजा अच्छी गेंद थी इस बार, वहां पर बल्लेबाज को बीट करती हुई गई है विकेट कीपर के दस्तानों में। 128 रनों के लक्ष्य का पीछा करती हुई 8 विकेट गंवा चुकी है 43 पे Team Abu Dhabi और 7.2 ओवर के बाद 8वां ओवर चल रहा है। पूरी तरीके से बैकफुट पर डाल दिया है यहाँ पर गेंदबाजों ने। क्या शानदार किफ़ायती ज़बरदस्त गेंदबाजी देखने को मिली है। जिस भी गेंदबाज को जिम्मेदारी मिली गेंदबाजी करने की, उन्होंने विकेट चटकाया है और Team Abu Dhabi को झटका दिया है। देखते हैं रजा एक बार फिर से, इस बार ऑन the rise खेल दिया है लॉन्ग ऑफ के जानी, लेकिन वहां पर मिड ऑफ में बहुत बढ़िया फील्डिंग देखने को मिलती हुई। रन रोका, चौका रोका, लेकिन एक रन मुकम्मल कर लिया दोनों बल्लेबाजों ने।
बिल्कुल सिंगल के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 44 रन 8 विकेट के नुकसान पर 7.3 ओवर में। और यहाँ पर आंद्रे टाई जो है 8 गेंदों में 9 रन के साथ एक बार फिर से स्ट्राइक पर।
बिल्कुल स्ट्राइक पे है एंच टाई और सामना करेंगे हैचोग्लियो। हैचोग्लियो नॉन स्ट्राइक एंड पर और रजा का सामना करेंगे एंच टाई। अभी भी 9 रन बना करके खेल रहे हैं। रजा की अगली गेंद राइट ओवर the wicket, इस बार स्क्वायर लेग में गेंद को धकेल दिया है, पीछे शॉर्ट स्क्वायर लेग में फील्डर तैनात है। उन्होंने गेंद को आसानी के साथ 30 गज के दायरे में फील्ड किया, लेकिन बल्लेबाजों के पास मौका था एक रन चुराने का। ऐसा लग ही नहीं रहा है कि ये टी टेन सीरीज चल रही है, ऐसा लग रहा है टेस्ट मैच चल रहा है। बिल्कुल सेमीफाइनल है, लेकिन लग नहीं रहा है कि ये सेमीफाइनल है।
बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पर सैम्प आर्मी जो टीम है बहुत ही अच्छा खेलती हुई नजर आ रही है और यहाँ पर अगर इसी तरह सेमीफाइनल में खेली है तो फाइनल में भी बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस हमें सैम्प आर्मी की ओर से देखने को मिल सकता है। यहाँ पर बल्ला घुमाया था।
बिल्कुल रजा 1.5 ओवर डाले हैं, अभी तक 8 रन दिए हैं, 2 विकेट सफलता प्राप्त किए इन्होंने अपने नाम। हैट्सोग्लियो 1 रन बनाया है और 3 गेंदों का सामना किया है। काफ़ी गेंदें खा रहे हैं यहाँ पर Team Abu Dhabi के बल्लेबाज और उसी का यहाँ पर परिणाम है कि मात्र 45 रन बने हैं, 128 रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी थी और 8 विकेट गंवा चुकी है। पूरी तरीके से बैकफुट पर चली गई है। काफ़ी अच्छी गेंदबाजी यहाँ पर देखने को मिली है सैम्प आर्मी के गेंदबाजों के द्वारा। इस बार ऑन the rise गेंद को धकेल दिया है कवर्स में, लेकिन गेंद जाएगी वहां पर मोइन अली खड़े हैं, वहां पर फील्डिंग कर रहे हैं कवर्स में। शॉर्ट कवर पे गेंद को फील्ड करेंगे। केवल एक रन के साथ बल्लेबाजों ने अपने छोर बदले जरूर है, लेकिन अभी भी 2 ओवर बचे हैं। Abu Dhabi का स्कोर 46, 8 विकेट के नुकसान पर 8 ओवर का खेल समाप्त हो चुका है। एंड्रू टाई 10 रन बना करके क्रीज पर मौजूद है और वहीं हैजोगलियो मात्र 2 रन बना करके खेल रहे हैं। सैम्प आर्मी के वहां पर समर्थक काफी खुश नजर आ रहे हैं, डांस कर रहे हैं और झूम रहे हैं। क्या बात है। और उनके बल्लेबाजों ने, उनके गेंदबाजों ने उनको मौका दिया है यहाँ पर डांस करने का, खुशी जाहिर करने का। वही दृश्य वहां पर देखने को मिलता हुआ। दाऊद आए अपने स्पेल का आखिरी पारी का सेकंड लास्ट ओवर डालने के लिए।
बिल्कुल देखते हैं यहाँ पर ये ओवर में भी विकेट लेने में कामयाब होते हैं या नहीं। दाऊद बहुत अच्छी लास्ट ओवर उन्होंने डाल दी, सिर्फ एक रन दिया था, एक किफ़ायती विकेट लिया था। और यहाँ पर एक बार फिर से चले right arm over the wicket जाती ऑफ स्टंप पर गेंद आई थी, लेकिन वहाँ बल्ले और गेंद का कोई संपर्क नहीं हुआ। गेंद जाती हुई विकेट कीपर के दस्तानों में, पहली गेंद पर कोई रन नहीं मिलेगा। स्कोर रुका हुआ 46 रन 8 विकेट के नुकसान पर 8.1 ओवर में। और यहाँ पर हेडजोग्लू एक बार फिर से स्ट्राइक पर, पार्टनरशिप भी नहीं बना पा रहे हैं यहाँ पर दोनों ही। 6 गेंदों में सिर्फ 3 रन लिए हैं, 11 गेंदें बची है, 82 रन की ज़रूरत है। और यहाँ पर Abu Dhabi टीम जो है वो ये मैच बहुत ही बुरी तरीके से हारा, हारता हुआ नज़र आ रहा है।
बिल्कुल एक बार फिर से दाऊद चले राइट ओवर the wicket, सामने है जोलियो, ये कुछ नया करने का प्रयास और हैजे ने यहाँ पर अपने तीन विकेट बिखराए हैं। दाऊद ने गेंद को डाला सीधा यॉर्कर लाइन पे, लो फुल टॉस और तीनों स्टंप्स बिखेर दिए। एक और विकेट का पतन होता हुआ छियालीस पे गिरा है नौवा विकेट और दाऊद को मिली है एक और सफलता।
बिल्कुल, और यहाँ पर हेडजोग्लू मुझे लग रहा है कि बिल्कुल यहाँ पर गेंद को समझ नहीं पाए और गेंद जाती हुई स्टंप के पास और यहाँ पर बोल्ड कर दिया है, क्लीन बोल्ड कर दिया है और उनको भेज दिया है वापस रेस्ट रूम में। और 6 गेंदों में सिर्फ 2 रन बनाए थे। बहुत ही जी बिल्कुल <laughs> बहुत ही मायूस नज़र आते हुए हेडजोग्लू जाना पड़ेगा वापस उनको। गेंदबाजी उनकी बड़ी काबिल तारीफ़ हमने देखी है, लेकिन बल्लेबाजी में कुछ खास कमाल यहाँ पर देखने को नहीं मिला। डिसूजा आए हैं तो देखते हैं यहाँ पर क्या कमाल कर पाएंगे। यानी मुझे लग रहा है कि सभी जो बल्लेबाज हैं उन सभी को मौका मिलेगा आज यहाँ पर खेलने का, तो देखते हैं।
बिल्कुल आखिरी जोड़ी क्रीज पर मौजूद, देखना होगा कि यहाँ पर क्या ऑल आउट होने से बचा पाएंगे अपनी टीम को। बिल्कुल Ethan D'Souza left handed batsman, देखेंगे किस प्रकार से यहाँ पर खेलेंगे। दाऊद चले right arm over the wicket, यहाँ पर खेल लिया स्क्वायर लेग में, पीछे वहां पर फील्डर आएंगे गेंद पर, बाउंड्री लाइन के अंदर फील्ड करेंगे, मौका है बल्लेबाज के पास रन चुराने का। एक रन के साथ दो रन चुरा लिया यहाँ पर, काफी तेज गति से काफी अच्छी रनिंग बिटवीन the देखने को मिली और पूरी तरीके से बैकफुट पर धकेल दिया है Team Abu Dhabi को।
बिल्कुल स्कोर रुका हुआ 48 रन 9 विकेट के नुकसान पर 8.3 ओवर में 9 गेंदें बची, 80 रन की ज़रूरत है। और यहाँ पर ये खिताब अपने नाम करती हुई सैम्प आर्मी की टीम, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस ये मैच में उनका हमें देखने को मिला। 127 रन उन्होंने बनाए और बहुत ही शानदार यहाँ पर ऑल आउट कर दिया है। एक बार फिर से एक और विकेट जाती हुई, लास्ट विकेट यहाँ पर जाती हुई Abu Dhabi टीम की और जीत चुकी है सैम्प आर्मी की टीम। और यहाँ पर मॉरिस विलेज सैम्प आर्मी जो है 79 रन से विनर हो चुके हैं। बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस यहाँ सेमीफाइनल फाइनल में उनकी ओर से हमें देखने को मिला है। लेकिन Abu Dhabi का बहुत ही खराब परफॉर्मेंस, उनके फैंस के लिए बहुत ही नाराज़ होंगे उनके फैंस। और 48 रन पर ऑल आउट कर दिया है यहाँ पर Abu Dhabi टीम को।
बिल्कुल पूरी तरीके से एक एक तरफा ये मैच रहा और सैम आर्मी ने बल्लेबाजी में अपने झंडे गाड़े और गेंदबाजी में गेंदबाजों ने क्या गजब की गेंदबाजी करी है। किसी भी बल्लेबाज को सेट होने नहीं दिया और ऑल आउट करके रख दिया पूरी की पूरी Team Abu Dhabi को। तारीफ करनी होगी गेंदबाजों की, क्या गजब की गेंदबाजी यहाँ पर और क्या आज गेंदबाजी करी है। देखते हैं कि अ, Team Abu Dhabi की ओर से सैम्प आर्मी की ओर से बल्लेबाजों ने बहुत ही शानदार बल्लेबाजी की थी। गेंदबाजों ने भी तीक्ष्ण ने ओवर की शुरुआत की थी। पहला ओवर डाला था, मात्र दो रन खर्च किए थे। लेडी ने दो ओवर डाले, अट्ठारह रन खर्च किए और तीन सफलता मिली थी उनको। पहला मैच खेल रहे थे लेडी और काफ़ी प्रभावित किया अपनी गेंदबाजी से। अकिफ ने दो ओवर डाले, नौ रन खर्च किए और दो सफलता प्राप्त की और दाऊद ने लगभग एक दशमलव चार ओवर में तीन रन देकर के तीन सफलता प्राप्त की। काफी नबीतुली गेंदबाजी, काफी खतरनाक गेंदबाजी देखने को मिली Team Abu Dhabi के सामने सैम्प आर्मी के गेंदबाजों के द्वारा, जिसकी बदौलत इस मुकाबले को पूरी तरीके से वन एक साइड जीत लिया है और 79 रनों से बहुत बड़ी जीत अपनी टीम को दिलाई है।
बिल्कुल, और नेक्स्ट मैच भी हम आपके लिए लाइव लेकर आने वाले हैं और इसी तरह आप हमारे साथ जुड़े रहिए हमारी चैनल पर और हमारी चैनल को सब्सक्राइब।